हेलो स्टूडेंट्स स्टूडेंट तो अभी हम लोग सॉल्व करेंगे एम करीम के chapter three motion with constant acceleration के क्वेश्चंस को। और आप समझ सकते हैं भाई, नाम से ही क्लियर है, मोशन विथ कांस्टेंट एक्सेलरेशन मतलब अगर कोई पार्टिकल, कोई बॉडी जो है कांस्टेंट एक्सेलरेशन से मूव कर रहा है तो उससे रिलेटेड क्वेश्चंस यहाँ पर दिए गए हैं। तो सबसे पहले कुछ बेसिक बात, कुछ बेसिक फॉर्मूला जो सारे क्वेश्चंस में ऑलमोस्ट यूज होंगे स्टूडेंट, ये आपको पता होना चाहिए। सबसे पहला फॉर्मूला स्टूडेंट क्या होता है, S equals to U T plus half A T square. ये फॉर्मूला क्या होता है कि को, कोई पार्टिकल है, अगर उसका इनिशियल वेलोसिटी u है तो और a acceleration से मूव कर रहा है तो t time में t time में वो कितना डिस्प्लेसमेंट कवर करेगा, कितना displacement S U T plus half A T square, इसका ये मतलब होता है। क्लियर है। दूसरा फॉर्मूला जो हम लोग यूज करते हैं स्टूडेंट वो होता है v equals to U plus A T, जहाँ पे v हो जाता है पार्टिकल का इनिशियल वेलोसिटी u है, a acceleration से मूव कर रहा है और t time के बाद इसका वेलोसिटी v हो जाता है। क्लियर है ये सब मीनिंग इसका। और तीसरा एक हो जाता है v square equals to U square plus two A S. तो ये तीन रिलेशन तो मोस्टली स्टूडेंट्स को पता होता है और यही ज़्यादा यूज भी करते हैं। लेकिन एक और रिलेशन स्टूडेंट जो कि हम लोग इसके पहले वाले चैप्टर स्पीड एंड वेलोसिटी में देखे थे कि कोई पार्टिकल अगर कांस्टेंट एक्सेलरेशन से मूव कर रहा है तो उसका जो एवरेज वेलोसिटी होता है, एवरेज वेलोसिटी होता है वो इनिशियल और फाइनल वेलोसिटी का मीन होता है। ठीक है, मतलब अगर मान लिया टी टाइम में एस डिस्प्लेसमेंट कवर किया, टी टाइम में एस डिस्प्लेसमेंट चला, टी टाइम में मान लिया कितना कोई पार्टिकल यहाँ से यहाँ तक गया तो कितना डिस्प्लेसमेंट मान लिया एस है, तो एवरेज वेलोसिटी कितना है S by T, displacement by time. और ये एवरेज वेलोसिटी होता है अगर कांस्टेंट एक्सेलरेशन से मूव कर रहा है तो एवरेज वेलोसिटी कितना होता है, इनिशियल इनिशियल वेलोसिटी you है, फाइनल वेलोसिटी भी है, तो इनिशियल और फाइनल वैल्यू का मीन होता है, मतलब एवरेज होता है, u plus v by two होता है। वहाँ पे इस चीज़ को प्रूफ भी किए थे इनफैक्ट। ठीक है, तो ये भी रिलेशन बहुत ही हेल्पफुल होता है, स्टूडेंट्स बहुत बार मिस कर जाते हैं इस रिलेशन को यूज करना। तो ये चार वैल्यू आपको ये चार चीज़ पता होना चाहिए। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं एक करके। सबसे पहला क्वेश्चन स्टूडेंट है the speed of a train. First question हम लोग देख रहे हैं, the speed of a train changes from thirty six kilometre per hour to seventy two kilometre per hour in ten second, calculate the distance travelled during this time. ध्यान दीजिएगा। चलिए, कोई है भाई सिचुएशन है कि कोई आ, कोई ट्रेन है जिसका इनिशियल स्पीड कितना दिया है thirty six kilometre per hour. अब एक चीज़ और स्टूडेंट, इनिशियल है थर्टी सिक्स, उसके बाद उसका स्पीड हो जाता है seventy two kilometre per hour, time आपको दिया हुआ है टेन सेकेंड में। तो मोस्टली जगह आपको सिचुएशन आएगा कि स्पीड आपको किलोमीटर पर आवर में दिया हुआ रहेगा, तो इसको हम लोगों को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना होगा। तो बेसिक क्या तरीका है, बेसिक तरीका है कि भाई थर्टी सिक्स किलोमीटर है तो इसको पहले मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो एक किलोमीटर होता है वन थाउजेंड मीटर, तो ये मीटर बन गया, मीटर बन गया। पर आवर मतलब नीचे में है वन आवर, वन आवर है तो वन आवर इक्वल टू होता है थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड, तो ये इतना मीटर पर सेकेंड हो गया। यहाँ से इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये थर्टी सिक्स से थर्टी सिक्स, दो जीरो से दो जीरो, ये हो गया टेन मीटर पर सेकेंड।
एक तो ये तरीका हो गया, ठीक है। तो अब क्या है कि उतना करने का जरूरत नहीं कि थाउजेंड से मल्टीप्लाई किए और फिर थर्टी सिक्स हंड्रेड से डिवाइड किए। इसको सिंपली आप याद रखिए कि अगर kilometre per hour kilometre per hour K M P H को अगर मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करना है, ठीक है ना, मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करना है, तो सिंपली इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर देंगे। क्लियर है। एक ये भी आप एक शॉर्ट और फास्ट मेथड आप कह सकते हैं, जल्दी से कन्वर्ट करना है किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में, तो फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसे इसी क्वेश्चन में इसका फाइनल स्पीड दिया हुआ है seventy two kilometre per hour, seventy two kilometre per hour, तो इसको मीटर पर सेकंड के लिए क्या करेंगे, सेवेंटी टू में हम मल्टीप्लाई कर देंगे फाइव बाई एटीन से, फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर दिया, अठारह चक बहत्तर, चार पचे बीस, ये हो गया twenty metre per second. Clear है। चलिए टाइम दिया हुआ है, ये टाइम दस सेकेंड है, मतलब कि दस सेकेंड में ट्रेन का स्पीड जो है टेन मीटर पर सेकेंड से हो गया है ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। तो हम लोगों को निकालना है कि कितना वो डिस्टेंस ट्रेवल किया। तो स्टूडेंट अब इस क्वेश्चन में आपको यू पता है, टेन मीटर पर सेकेंड भी पता है, ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड, टाइम आपको टेन सेकेंड दिया हुआ है और इस डिस्टेंस का वैल्यू हम लोगों को निकालना है। कौन सा इक्वेशन यूज करना बेहतर होगा, ऑब्वियसली आप समझ सकते हैं। दे ये this question equation number four, यहाँ से आपको यू भी टी सब पता है तो ऐसा आसानी से निकल जाएगा। अब समझिए अगर आपको ये इक्वेशन आप यूज नहीं करते हैं, ये फॉर्मूला यूज नहीं करते हैं, तो आपको फिर ये तीनों अगर सिर्फ आप यूज करते तो कोई दो आपको यूज करना होता, एक से आपका काम नहीं चलता, यहाँ पर सिर्फ एक से आपका काम चल जाएगा। मतलब कि we have we have यहाँ से देखिए S S by T equals to U plus V by two, तो टी को उधर हम ले जाते हैं तो एस इक्वल्स टू हम लिख सकते हैं U plus V by two into T, time हो गया, डायरेक्ट यूज कीजिए। अब सबका वैल्यू रख दीजिए, यू का वैल्यू है टेन प्लस we का वैल्यू है twenty divided by two into time का वैल्यू है, टाइम कितना है टेन सेकेंड, तो ये हो गया फाइव हो गया, ये है थर्टी, थर्टी इंटू फाइव मतलब one fifty metre is your answer. Clear है student, one fifty metre. Move करते हैं student next question, question number two के तरफ। In the above question calculate the acceleration of the train. Question number two में कह रहा है स्टूडेंट कि इसी क्वेश्चन में हम लोगों को ट्रेन का एक्सेलरेशन निकालना है। ऑब्वियसली ट्रेन का स्पीड तो बढ़ रहा है, टेन मीटर पर सेकेंड से हो गया ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड, इसका मतलब ये है कि ट्रेन एक्सेलरेशन में मूव कर रहा है, स्पीड बढ़ रहा है, तो कितना एक्सेलरेशन, तो भाई हम लोग को बहुत आसानी से भी पता है, यू पता है, टी पता है, तो एक्सेलरेशन निकालने के लिए दूसरा वाला इक्वेशन भी पता है, यू पता है, टी पता है, यहाँ से एक्सेलरेशन निकल जाएगा। तो इस तरह से आपको देखना है, जैसे ही क्वेश्चन है तो क्या क्या चीज़ दिया हुआ है, निकालना क्या है, तो कौन सा फॉर्मूला यूज करना बेहतर होगा, हेल्पफुल होगा। तो यहाँ से ये क्लियर है कि ये फॉर्मूला हम लोग यूज करेंगे तो आसानी से निकल जाएगा। V का वैल्यू है twenty metre per second, U initial speed ten metre per second, acceleration निकालना है कितना टाइम में, टेन सेकेंड में टेन से ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड हुआ है, तो यहाँ से ट्वेंटी माइनस टेन टेन हो गया, टेन बाई टेन, यहाँ से मतलब ए हो गया one metre per second square. This is your answer.
Very easy, clear है। चलिए मूव करते हैं next question, question number three. A car accelerate, question number three में कह रहा है a car accelerate from rest to a speed of hundred metre per second in twenty five second, calculate its acceleration. From rest, rest कहने का मतलब कार का initial velocity, initial speed zero है, तो एक कार चलना शुरू किया रेस्ट से, मतलब इनिशियली उसका स्पीड जीरो है, और up to speed of hundred metre और इन पच्चीस सेकेंड, ट्वेंटी फाइव सेकेंड में उसका स्पीड जो है कितना हो गया हंड्रेड मीटर पर सेकेंड, मतलब टी दिया हुआ है ट्वेंटी फाइव सेकेंड और फाइनल स्पीड दिया हुआ है हंड्रेड मीटर पर सेकेंड। तो हम लोगों से पूछ रहा है एक्सेलरेशन क्या होगा, तो a equals to sign of integration, clear है। तो एकदम बिल्कुल इस तरह का हैबिट बना लीजिए भाई ये लिखने का। अब इस तरह से लिखने का कि भाई क्या क्या दिया हुआ है, निकालना क्या है, इसका बेनिफिट ये है कि अब बार बार आपको क्वेश्चन पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, क्लियर है। तो अगेन भाई हम लोगों को यू दिया है, वी दिया है, टी निकाल टी दिया है, ए निकालना है, तो अगेन इस फॉर्मूला पे आपका ध्यान जाएगा क्योंकि we you आपका टी पता है तो ए निकल जाएगा, ठीक है। तो वी है, वी है अगेन ये जो रिलेशन है v equals to u plus a t, यहाँ से देखिए v हो गया हंड्रेड, ये u हो गया जीरो प्लस ए एक्सेलरेशन निकालना है, t हो गया ट्वेंटी फाइव, तो हंड्रेड बाई ट्वेंटी फाइव, इसलिए एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा four metre per second square. This is your answer, clear है। मूव करते हैं next question, question number four. In the above question again calculate the distance travelled in this time. इसी क्वेश्चन में हम लोगों को कह रहा है कि कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया, तो भाई तो अब तो बहुत चीज़ पता है, यू टी भी एक्सेलरेशन भी निकाल चुके हैं, तो डायरेक्ट डिस्टेंस निकालने के लिए सब चीज़ पता है, सारा चीज़ का वैल्यू, यही क्वेश्चन हम लोग यूज कर लेते हैं। S equals to u t plus half a t square, तो ये इनिशियल स्पीड तो आपका जीरो है, तो जीरो इंटू टी कितना है twenty five plus half into acceleration कितना निकला फोर, और टाइम कितना है ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर, ये टर्म आपका जीरो हो गया, ये हाफ इंटू फोर टू हो गया, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर छः सौ पच्चीस हो गया, this is बारह सौ पचास मीटर हो गया क्वेश्चन नंबर फोर के लिए। क्वेश्चन नंबर फाइव का रहा है at a given instant the speed of a scooter is fifty four kilometre and after ten second it becomes this, calculate its acceleration assuming it to be constant. चलिए ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, कह रहा है कि एक स्कूटर है उसका स्पीड जो है fifty four kilometre per hour से हो जाता है एटीन किलोमीटर पर आवर दस सेकंड में। ध्यान दीजिए, मतलब इसका इनिशियल स्पीड दिया हुआ है इस, इस स्कूटर का fifty four kilometre per hour दस सेकंड में हो जाता है। भाई इस स्पीड को हम लोग मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लेते हैं, तो मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए जस्ट हम लोग देखिए कितना से फाइव बाई एटीन से डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये हो गया fifty four into five by eighteen, तो अठारह तेरह चौवन, तीन पचे पंद्रह, डायरेक्ट एकदम fast eight fifteen metre per second हो गया, ठीक है। और कितना सेकंड में, दस सेकंड के बाद इसका स्पीड दिया हुआ है, टेन सेकंड के बाद इसका फाइनल स्पीड कितना हो जाता है स्कूटर का eighteen kilometre per hour, eighteen kilometre per hour. तो इसको क्या कीजिए, अगेन फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई किए, एटीन से एटीन कैंसिल हुआ, तो ये हो गया फाइव मीटर पर सेकेंड हो गया। तो हम लोगों को निकालना है इसका एक्सेलरेशन, इसका एक्सेलरेशन क्या होगा।
एक्सेलरेशन क्या होगा, ध्यान दीजिएगा। मतलब शुरू में इसका स्पीड था पंद्रह मीटर पर सेकेंड, दस सेकेंड के बाद स्पीड घट गया, स्पीड घट के कितना हो गया फाइव मीटर पर सेकेंड। मतलब यहाँ से भाई देखिए क्लियर है कि आपका एक्सेलरेशन जो है, मतलब पार्टिकल जो है रिटार्डेशन में जा रहा है, उसका स्पीड धीरे धीरे टाइम के साथ घटते जा रहा है, तभी तो टाइम दस सेकेंड का तो स्पीड घट के हो गया है five metre per second. Clear है। तो दस सेकेंड हो गया। देखिए अब यहाँ पे इनफैक्ट कैलकुलेशन का भी जरूरत नहीं है, आप देख सकते हैं कि फिफ्टीन से फाइव फाइव मीटर पर सेकेंड हो गया, मतलब कि इसका स्पीड जो है दस मीटर पर सेकेंड घट गया है, दस मीटर पर सेकेंड घट गया। कितना देर में, दस सेकेंड के। इसका मतलब है एक्सेलरेशन इसका होगा, पक्का बात है, one metre per second square होगा। क्लियर है, तभी तो दस सेकेंड में इसका स्पीड दस मीटर पर सेकेंड घट गया। क्लियर है, क्या हम बोलना चाह रहे हैं उसका फॉर्मूला की सहायता से तो बनाएंगे ही, ये कोई बड़ा चीज़ नहीं है। देखिए acceleration one metre per second square है, कहने का क्या मतलब होता है, कहने का मतलब ये होता है, ये जो आप लिखते हैं one metre per second square, तो देखिए one metre per second per second इसको लिख सकते हैं, यही होगा मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। कहने का ये मतलब होता है कि हर एक सेकेंड में, हर एक सेकेंड में पार्टिकल का स्पीड जो है, एक्सेलरेशन हम कहते हैं one metre per second square, इसका ये मतलब होता है कि हर एक सेकेंड में पार्टिकल का स्पीड जो है वन मीटर पर सेकेंड बढ़ रहा है अगर वो एक्सेलरेशन में जा रहा है। लेकिन अगर वो नेगेटिव एक्सेलरेशन में जा रहा है या कहें कि रिटार्डेशन में जा रहा है, तो कहने का मतलब हो जाएगा कि हर एक सेकंड में पार्टिकल का स्पीड जो है वन मीटर पर सेकंड घट रहा है, वन मीटर पर सेकंड घट रहा है, इसका ये मतलब होता है। क्लियर है। तो भाई यहाँ पर हम देखिए कि दस सेकंड में इसका स्पीड जो है पंद्रह से पाँच हो गया, मतलब दस घट गया, दस सेकेंड में स्पीड दस मीटर पर सेकेंड घट गया। इसका मतलब है कि one metre per second square retardation से जा रहा होगा, तभी तो हर सेकेंड जो है, हर एक सेकेंड जो है उसका स्पीड जो है वन मीटर पर सेकेंड घटते गया होगा, वन मीटर पर सेकेंड। फिर नेक्स्ट टाइम में तो एक सेकेंड के बाद इसका स्पीड होगा फोर्टीन मीटर पर सेकेंड, उसका thirteen metre per second. Concept should be clear. बाकी ये फॉर्मूला से बनाना इसमें कोई बहादुरी नहीं, ठीक है ना। एनीवे, तो हम लोग देखते हैं कि भाई आप यहाँ पे कैसे इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ से एक बात क्लियर है कि पार्टिकल जब है रिटार्डेशन में जा रहा है, मतलब एक्सेलरेशन का वैल्यू नेगेटिव आएगा, पक्का बात है, एक्सेलरेशन का वैल्यू नेगेटिव आएगा। तो अब यहाँ पे कभी कभी स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन हो जाता है कि भाई बहुत से स्टूडेंट क्या करते हैं कि ऑलरेडी ये फॉर्मूला यूज कर लेते हैं, यहाँ पे v equals to u minus a t, कोई समस्या नहीं है, किसी भी रूप में कोई समस्या नहीं है। अगर आप ऑलरेडी नेगेटिव साइन आप यूज कर लिए हैं तब तो एक्सेलरेशन का वैल्यू पॉजिटिव आएगा, तब एक्सेलरेशन का वैल्यू ए का वैल्यू पॉजिटिव आएगा। लेकिन अगर आप आपको पता नहीं है, मान लीजिए आप इतना डिस्कस नहीं करते या आपका ध्यान नहीं जाता कि स्पीड घट रहा है और आप डायरेक्टली ये फॉर्मूला यूज कीजिए v equals to u plus a t, तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो ये फॉर्मूला यूज कीजिएगा तो ऑटोमेटिक एक्सेलरेशन का वैल्यू नेगेटिव आ जाएगा। क्लियर बात है। चलिए, तो v equals to u plus a t किसी भी सूरत में, तो यहाँ पर देखिए v का वैल्यू क्या हो गया, फाइव हो गया, u का वैल्यू कितना है फिफ्टीन है, प्लस एक्सेलरेशन हमको तो पता नहीं है, और टाइम कितना दस सेकंड में, फाइव माइनस फिफ्टीन हो गया माइनस टेन, ये टेन इधर गया तो एक्सेलरेशन का वैल्यू यहाँ से निकल गया minus one metre per second square.
ठीक है। और अगर मान लिया आप ये फॉर्मूला यूज करते हैं तब तो एक्सेलरेशन का वैल्यू आ जाता है one metre per second square, one metre पर, तो आप लिखते हैं a equals to one metre per second square, bracket में लिख देते हैं रिटार्डेशन। कहने का मतलब है कि one metre per second square का एक्सेलरेशन है लेकिन रिटार्डेशन में जा रहा है, मतलब हर सेकेंड उसका स्पीड जो है वन मीटर पर सेकेंड घट रहा है। क्लियर है स्टूडेंट? मूव करते हैं next question, question number six की तरफ। Question number six, question number six का रहा है, इसी से रिलेटेड है। In the above question calculate the time in which it will come to stop. कितने टाइम में इसका calculate the time in which it will come to rest, ये रेस्ट में आ जाएगा। अच्छा, ये तो क्लियर है कि ये रिटार्डेशन में जा रहा है, कितना retardation, one metre per second square का वैल्यू का रिटार्डेशन में जा रहा है। तो कितने सेकेंड के बाद इसका स्पीड जो है जीरो हो जाएगा, इसका स्पीड जो है जीरो हो जाएगा। अब ध्यान दीजिए, इसका स्पीड जीरो हो जाएगा तो हम कौन सा फॉर्मूला यूज करें, स्पीड हमको जीरो करना है, मतलब फाइनल वेलोसिटी आप ऐसे समझिए in which it will come to rest, मतलब सिचुएशन क्या है, थोड़ा सा यहाँ पे देखिए, मान लीजिए ये स्कूटर है, ये five fifty metre per second के स्पीड से जा रहा था और कितना नेगेटिव एक्सेलरेशन में जा रहा है, minus one metre per second square, minus one metre per second square, मतलब इसका स्पीड घटते जा रहा है, ठीक है। और दस सेकेंड के बाद इसका स्पीड जो है घटकर हो गया है ये five metre five metre per second, इसका स्पीड और भी घटते चला जाएगा, घटते जाएगा, फाइनली स्पीड इसका कुछ जाकर जीरो होगा। तो कह रहा है calculate the time in which it will come to rest, कितना टाइम में ये फिर रेस्ट में आ जाएगा, मतलब ये टाइम हम लोगों को निकालना है, ये टाइम कि कितना टाइम के बाद ये फिर जो है रेस्ट में आ जाएगा। तो ध्यान दीजिए, अब इस केस के लिए हम लोग बात करेंगे तो फाइनल वेलोसिटी आपको पता है, देखिए ये फॉर्मूला हम लोग लगा देते हैं, v equals to u plus a t. Final तो स्पीड इसका जीरो हो गया है, इनिशियल स्पीड कितना है यहाँ के लिए five metre per second plus a. अब ध्यान दीजिएगा ए का वैल्यू कितना है माइनस वन, तो माइनस वन और कितने टाइम बाद, तो यही टाइम हम लोगों को निकालना है, टी का वैल्यू हम लोग लिख दिए। तो यहाँ से सब सॉल्व करेंगे, ये minus five minus minus cancel, तो टी का वैल्यू होगा फाइव सेकेंड, मतलब फाइव सेकेंड के बाद इसका स्पीड जो है घट के जीरो हो जाएगा, ठीक है। देखिए अब अगर यहाँ से टाइम कैलकुलेट कर रहे हैं, कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए, तो आपका ये फाइव सेकेंड होगा। अगर टोटल टाइम पूछा जा रहा है कि फाइनली जो चलना शुरू किया यहाँ से अगर हम देखें कि कितने टाइम के बाद ये स्पीड जीरो हुआ है, तो टोटल टाइम ये मेरा टेन सेकेंड ऑलरेडी दिया हुआ है, टेन सेकेंड ऑलरेडी दिया हुआ है, तो टोटल टाइम, चूँकि यहाँ पे इनफैक्ट क्वेश्चन में क्लियर नहीं है कि टोटल टाइम, तो टोटल टाइम मतलब हो जाएगा कितना, कितने सेकेंड के बाद जब शुरू किया चलना तो उसमें हो जाएगा फिफ्टीन सेकेंड, फिफ्टीन सेकेंड के बाद इसका स्पीड जीरो हो जाएगा, अगर आप यहाँ से एज्यूम करते हैं मोशन तो, या यहाँ से कंसिडर करते हुए आंसर देते हैं तो। क्लियर है। चलिए मूव करते हैं next question, question number seven. Again ये भी इसी से रिलेटेड है। In the above question calculate the total distance travelled when it comes to rest. अब यहाँ पर देखिए क्लियर है कि यहाँ पर लिख दिया है calculate the total distance travel, total distance travel, total distance travelled when it comes to rest. जब ये रेस्ट में आएगा तो ये टोटल कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, ये टोटल कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, ये हम लोगों को निकालना है।
क्लियर है? चलिए ठीक है, तो इसको देखिए हम लोग कैसे निकालेंगे, कैसे सोच सकते हैं। सबसे बड़ी बात, टोटल टाइम हम लोगों को पता चल गया कि फिफ्टीन फिफ्टीन सेकेंड, ये टोटल टाइम हम लोगों को पता चल गया। यहाँ से डायरेक्ट अगर हम लोग मोशन को देखते हैं तो इनिशियल स्पीड you हम लोगों को पता है, कंटिन्यू ये retardation minus one metre per second square की वैल्यू से मूव कर रहा है, तो बहुत आसानी से S equals to U T plus half A square का वैल्यू आप लोग यहाँ पे यूज कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन यहाँ पर लिख रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, कितना डिस्टेंस से ट्रैवल किया, तो S equals to U T plus half A T square, ये वैल्यू होता है। अब ध्यान दीजिए यू का वैल्यू कितना है, फिफ्टीन मीटर पर सेकेंड, तो फिफ्टीन इंटू टोटल टाइम यहाँ से यहाँ तक देखना, टोटल टाइम कितना है fifteen second, fifteen plus half into acceleration का वैल्यू माइनस वन, तो इंटू माइनस वन करें तो यहीं पर माइनस कर दें, यहीं पर माइनस कर दें, माइनस कर दिए तो ये वन हो गया, इंटू टाइम कितना है तो फिफ्टीन सेकेंड लगा है, तो फिफ्टीन का स्क्वायर। क्लियर स्टूडेंट, ये हो गया आपका फिफ्टीन का स्क्वायर, तो ये दो सौ पच्चीस हो गया, ये फिफ्टीन का square divided by two, divided by two, तो ये हो जाएगा one one two point five, इसका हाफ है तो ऑलरेडी ये भी कितना हो जाएगा one one two point five metre, इतना मीटर ये चला टोटल डिस्टेंस। क्लियर है? क्वेश्चन नंबर सेवन मूव करते हैं next question, question number eight जो कि अलग है, देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट स्टूडेंट कह रहा है an electron which is moving with a velocity of this metre per second emerges from a sheet of paper of thickness this with a velocity this, calculate the time taken by the electron to pass through the sheet of paper. चलिए ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट देखिए सिचुएशन कुछ ऐसा है, एक शीट ऑफ पेपर, एक शीट ऑफ पेपर को कुछ इस तरह से हम दिखाते हैं, मान लीजिए ये इसका एक पर्टिकुलर हम थिकनेस दिखा रहे हैं, एक पर्टिकुलर थिकनेस। इलेक्ट्रॉन जो है, एक इलेक्ट्रॉन जो है ये एक तरफ से ये इन कर रहा है, कितने स्पीड से, मान लिया you speed हम इसको देते हैं, और फाइनली और फाइनली ये यहाँ से इलेक्ट्रॉन जो है इजेक्ट हो रहा है we speed से। तो यहाँ पे हम लोगों को दिया हुआ है कि electron which is moving with velocity this, कितना यू का वैल्यू दिया हुआ है, यू का वैल्यू ये दिया हुआ है five into ten to the power six metre per second. इतना स्पीड से ये जो शीट ऑफ पेपर है जिसका थिकनेस आपको दिया हुआ है, ये थिकनेस दिया हुआ है, ये ये थिकनेस ये थिकनेस पेपर का, पेपर को देखिए हम इस तरह से दिखाए हैं, पेपर इस तरह से रखा हुआ है, क्लियर है। जैसे यही ये ये एक शीट ऑफ पेपर है, इलेक्ट्रॉन जो है इधर से सर्टेन स्पीड से, इतना स्पीड से, इतना स्पीड से इलेक्ट्रॉन इन किया और फिर इतना स्पीड से निकला, तो इसका थिकनेस आपको दिया हुआ है, यही थिकनेस, यही हम यहाँ पे दिखा रहे हैं, इसका थिकनेस दिया हुआ है जिसको यही इनफैक्ट इसका डिस्प्लेसमेंट होगा। यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकला, इधर से गया, तो इसका डिस्प्लेसमेंट यही थिकनेस लायक होगा। तो डिस्प्लेसमेंट जिसको एस से डिनोट करते हैं, ये हम लोगों को दिया हुआ है two point one into ten to the power minus four सेंटीमीटर। क्लियर है। और विथ ए वेलोसिटी, कितना वेलोसिटी से ये निकलता है, इमर्ज इमर्ज करता है, मतलब फाइनल वेलोसिटी इसका दिया हुआ है two into ten to the power six metre per second. तो हम लोग को पूछना है कि calculate the time taken by the electron to pass through the sheet of paper. तो इस इलेक्ट्रॉन को कितना टाइम लगा इस ये जो सीट ऑफ पेपर है इसको पास करने में। क्लियर है, मतलब टी का वैल्यू निकालना है, टी का वैल्यू निकालना है। तो भाई अब देख लीजिए यू वी एस दिया हुआ है, टी का वैल्यू निकालना है। ये चारों रिलेशन में देखिए बहुत आसानी से क्लियर है कि भाई ये चौथा वाला यूज करना <clears throat> ज़्यादा आसान होगा, क्योंकि अगर ये आप यूज नहीं कीजिएगा तो फिर आपको कोई दो यूज करना पड़ेगा, दो बार इक्वेशन अप्लाई करना पड़ेगा, लेंदी कैलकुलेशन, टाइम कंज्यूमिंग। ठीक है, तो यहाँ से देखिए चौथे वाले से हम लोग यूज करते हैं तो वी है, हम लोगों को निकालना है टाइम का वैल्यू, टाइम का वैल्यू ऐसा करते हैं S by T equals to U plus V by two है, दोनों तरफ उल्टा कर देते हैं, दोनों तरफ उल्टा कर देंगे तो क्या होगा, T by S equals to इधर हो जाएगा two by U plus V, इधर भी उलट दिया टी बाई एस तो इधर भी उलट गया two by U plus V. ठीक है, तो यहाँ से देखिए बहुत आसानी से टी इक्वल्स टू हम लोग लिख सकते हैं ये S cross multiplication two S by U plus V. ठीक है, सबका वैल्यू पुट कर दीजिए, टू इंटू एस का वैल्यू दिया हुआ है two point one two point one into ten to the power minus four divided by U plus V. अच्छा ये ten to the power six दोनों में है, ये फाइव इंटू this है, ये टू इंटू this, दोनों को ऐड करेंगे तो ये डायरेक्ट हो जाएगा seven into ten to the power six, seven into ten to the power six, दोनों को सीधे मल्टीप्लाई कर दिया। ठीक है, zero point six into ten to the power minus ten second हो जाएगा। क्लियर है, सॉरी ये आपका ये डिस्प्लेसमेंट आपका सेंटीमीटर में दिया हुआ है, ध्यान दीजिएगा। तो इसको हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे, देखिए इसको हम मीटर में यहाँ पे लिखा है तो डिस्प्लेसमेंट कितना हो जाएगा, ये इतना सेंटीमीटर है तो मीटर में कन्वर्ट करने के लिए हंड्रेड से डिवाइड करेंगे, हंड्रेड से डिवाइड कीजिए या ten to the power minus two से मल्टीप्लाई कीजिए, एक ही बात है। तो ten to the power minus two से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये ten to the power minus six हो जाएगा, मतलब डिस्प्लेसमेंट का वैल्यू रखेंगे two point one into ten to the power minus six metre. Clear है, तो यहाँ पर ten to the power minus six कर देते हैं, ये मीटर में इसका वैल्यू रखना होगा मीटर में, तो ये छः छः बारह हो गया, बारह हो गया, जीरो पॉइंट सिक्स है तो इसको टेन से मल्टीप्लाई किए ये सिक्स हो गया, टेन से फिर डिवाइड किए तो ये ten to the power minus three इतना सेकेंड हो गया, six into ten to power minus three minus thirteen second. Clear है, तो आप देख सकते हैं कि भाई ये फॉर्मूला यूज करने पे कितना आसानी से बन रहा है। क्लियर है, मूव करते हैं next question, question number nine के तरफ। A body travels two hundred centimetre, again यहाँ पे भाई सेंटीमीटर में दिया हुआ है, in the first two second. Clear है, चलिए देखते हैं। जैसे कोई पर्सन जो है, कोई पर्सन, ठीक है ना, ये आ, पहला two hundred centimetre in the first two second, ये मान लिया टू हंड्रेड सेंटीमीटर ट्रैवल करता है, ये हम दिखा रहे हैं, मान लिया कि ये कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया, टू हंड्रेड two hundred centimetre ये डिस्टेंस ट्रेवल किया। कितना टाइम में ट्रेवल किया? In the first two second. और कितना इसको टाइम लगा? दो सेकेंड टाइम लगा। क्लियर है। चलिए उसके बाद कह रहा है and two hundred twenty centimetre in the next four second, और इसके अगला फिर चार सेकेंड में ये two hundred twenty centimetre distance travel करता है। टू हंड्रेड ट्वेंटी सेंटीमीटर मतलब थोड़ा सा ज़्यादा डिस्टेंस हो गया, two hundred twenty centimetre, two hundred twenty centimetre. ये कितना टाइम लगता है इस इस डिस्टेंस को कवर करने में? फोर सेकेंड लगता है। ठीक है। What will be the velocity at the end of the seventh second from the start? Seventh second, अब ध्यान दीजिएगा ये अभी तक सिक्स सेकेंड ही हुआ, दो सेकेंड यहाँ से यहाँ तक चला, दो सेकेंड फिर चार सेकेंड ऐसे चला, तो ये यहाँ पे सिक्स सेकेंड का पोजीशन है। हमसे पूछ रहा है कि जब ये सेवेंथ सेकेंड पे होगा तब इसका वेलोसिटी क्या होगा, what will be its velocity, इसका वेलोसिटी क्या होगा जब ये सेवन सेकेंड पे होगा। मतलब सिंबॉलिकली अगर स्टूडेंट बात करें तो this will represent t equals to seven. ठीक है, यहाँ पे ये हो गया t equals to zero, देखिए सिंबॉलिकली ये हो गया t equals to to, दो सेकेंड के बाद पोजीशन है, और ये पोजीशन दिखा रहा है ये t equals to six, six second बाद का ये पोजीशन है इसका। क्लियर है एवरीथिंग। चलिए t equals to seven पे निकालना है। चलिए देखते हैं स्टूडेंट, अब कैसे सोचेंगे भाई, हम लोगों को t equals to seven पे निकालना है। अगर डायरेक्ट यहाँ से मोशन को आप देखिए, इनिशियली ये यहाँ से चलना शुरू किया, हमको पता नहीं है, ऐसा नहीं दिया है, ऐसा नहीं कहा रहा है यहाँ पे कि ये रेस्ट से चलना शुरू किया है, तो मान लेते हैं इसका स्पीड जो है ये यहाँ पर u है, ये you speed से चल रहा है। ऐसा कहीं नहीं कह रहा है कि अब body travels two hundred centimetre in what will be the velocity at the end of the seven second, ये कहीं नहीं दे रहा है। तो ये u है, यहाँ पे इनिशियल स्पीड u है, सेवन सेकेंड के बाद इसका क्या वेलोसिटी होगा ये v निकालना है, तो v equals to u plus a t, ऐसा कुछ रिलेशन होता है। ये u तो हम लोगों को पता नहीं है और प्लस a भी पता नहीं है, a into seven. चलिए a into seven, ऐसा मतलब कि एनी how हम लोगों को u, एक ये u निकालना होगा और a acceleration का वैल्यू निकालना पड़ेगा, दो चीज़ निकालना पड़ेगा। चलिए ऐसा करते हैं स्टूडेंट, ऐसा करते हैं हम लोगों के पास v है। स्टूडेंट देखिए अब यहाँ पर एक बात तो क्लियर है कि आपको क्या है कि इस पार्टिकुलर दो सेकंड के लिए भी आपको s का डिस्टेंस का वैल्यू दिया हुआ है, यहाँ भी चार सेकंड के लिए डिस्टेंस का वैल्यू दिया हुआ है। एक बात और भी क्लियर है कि ये बॉडी जो है, ये पर्सन जो है, ये कंटिन्यू एक पार्टिकुलर एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन से मूव कर रहा है, कांस्टेंट एक्सेलरेशन से मूव कर रहा है। इनफैक्ट डेफिनेटली ये रिटार्डेशन में जा रहा होगा, क्योंकि इसका वैल्यूज आप देख सकते हैं कि शुरू में दो सेकंड में दो सौ सेंटीमीटर ही चला है और नेक्स्ट चार सेकंड में थोड़ा ही सा बढ़ा है, दो सौ से दो सौ बीस ही हुआ है। क्योंकि अगर उसी स्पीड से चलते रहता, अगर पॉजिटिव एक्सेलरेशन में जाता तो ये दो सेकंड का चार सेकंड में लगभग डबल होना चाहिए था, तो वैसा तो हुआ नहीं। इसका मतलब कि इसका स्पीड घट रहा होगा, ए का वैल्यू कुछ नेगेटिव आएगा, लेकिन एक कांस्टेंट वैल्यू एक्सेलरेशन का एक फिक्स वैल्यू है जो कि नेगेटिव वैल्यू होगा, उससे मूव कर रहा है। इसका वैल्यू दिया हुआ है, ये आपको टाइम दिया हुआ है, भी का वैल्यू निकालना है, मतलब हमारा मतलब यहाँ से एक बात क्लियर है कि हम लोगों के लिए बेहतर होगा कि हम इस इक्वेशन को यूज करें S equals to U T plus half A T square, क्योंकि हम लोगों को फाइनली you और ए का वैल्यू चाहिए। क्लियर, इतना हम लोग सोच लिए। तो अब देखिए, अब इसके लिए भी हमारे पास दो कंडीशन है। एक बार हम इस यहाँ से यहाँ मान लिया ये ए पोजीशन है, ये बी पोजीशन है, ये सी पोजीशन है, ये डी पोजीशन है। ध्यान दीजिए, तो फ्रॉम ए टू बी, जब ए से बी तक जब ये मूव किया है तब हम ये इक्वेशन को यूज करें S equals to U T plus half A T square. तो कितना एस का वैल्यू कितना है, टू हंड्रेड सेंटीमीटर। ध्यान दीजिएगा two hundred equals to U का वैल्यू तो हम लोगों को पता नहीं है, तो you into time कितना लगा है टू प्लस हाफ ए और टाइम का वैल्यू है टू का स्क्वायर। तो यहाँ से ध्यान दीजिएगा, इसीलिए हो गया two hundred equals to two U plus ये दो ना चार दो मतलब टू ए। इसका मतलब यहाँ से एक रिलेशन निकल गया U plus A equals to hundred, पहला रिलेशन निकल गया। और ध्यान दीजिएगा फाइनली हम लोग को यू और ए का वैल्यू भी चाहिए, तो एक रिलेशन और चाहिए यू और ए में। अगेन अगेन फ्रॉम, अब ध्यान दीजिए एक ऐसा करते हैं, अब अगर आप मान ले चाहते हैं कि फिर यहाँ से यहाँ के बीच में इस इक्वेशन को हम यूज करें S equals to U T plus half A T square के लिए, तो उसमें आपको चक्कर क्या है ना कि अगर बी से सी तक के लिए यूज कीजिएगा तो फिर आपको यहाँ पर का स्पीड चाहिए, वो एक अलग मतलब कि आपका ज़्यादा एक कैलकुलेशन इन्वॉल्व हो जाएगा। तो उससे बचने के लिए आप ऐसा कर सकते हैं कि डायरेक्टली आप ए से सी यूज कर लीजिए। इससे फ़ायदा क्या होगा, टोटल डिस्प्लेसमेंट एस का वैल्यू क्या हो जाएगा, two hundred plus two twenty four twenty हो जाएगा, यू का ये यू ही रहेगा, टोटल टाइम भी आपका हो जाएगा, तो बहुत आसानी से निकल जाएगा। Again from A to C, अब ए से सी के बीच में हम डायरेक्ट इस फॉर्मूला को यूज कर रहे हैं, ठीक है ना। तो देखिए टोटल डिस्प्लेसमेंट क्या हो गया, टोटल डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा two hundred centimetre plus two hundred twenty, S का वैल्यू ये हो गया, यू तो आपका यही यू रह गया चूंकि यहीं से हम डायरेक्ट यूज कर रहे हैं, इंटू टाइम कितना लग गया यहाँ से यहाँ तक जाने में, तो two second plus four second six second हो गया, यू टी सिक्स हो गया प्लस हाफ ए, एक्सेलरेशन तो कॉन्स्टेंट है, टाइम का वैल्यू सिक्स का स्क्वायर। क्लियर है। चलिए आप समझ रहे हैं, यहाँ से यहाँ भी लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर का स्पीड फिर आपको अलग से निकालना होगा। यहाँ पे ये हो गया four twenty equals to six U plus eighteen A, यहाँ से ये हो जाएगा सिक्स से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा सेवेंटी, इधर हो जाएगा you plus three ए, ये दूसरा इक्वेशन हो गया, ठीक है ना। तो ऐसा करते हैं कि टू में से वन को हम घटा देते हैं, यू और you cancel हो जाएगा, इधर इधर बच जाएगा थ्री ए माइनस ए, तो टू ए बच जाएगा, मतलब by two minus one, by two minus one करेंगे तो इधर हो गया three A minus A, two A हो गया, और इधर हो गया seventy minus hundred, seventy minus hundred, तो इसलिए हो गया two A equals to minus thirty, इसलिए ए का वैल्यू निकल गया minus fifty, minus fifteen metre per second square. Obviously आप देख सकते हैं नेगेटिव में आ रहा है, मतलब पार्टिकल रिटार्डेशन में जा रहा है, रिटार्डेशन में जा रहा है। चलिए तो अब जब ए का वैल्यू निकल गया, ए और यू का भी वैल्यू निकालना होगा।
सेवन सेकेंड पे आपका स्पीड निकालना है तो यू का वैल्यू तो किसी एक में पुट कर दीजिए, इसीलिए बाई वन। अब देखिए वन में हम पुट कर देते हैं तो यू ए का वैल्यू कितना है माइनस फिफ्टीन, तो minus fifteen equals to hundred, तो इसलिए यू का वैल्यू कितना हो गया one hundred fifteen, one hundred fifteen metre per second होगा। सॉरी मीटर पर सेकेंड नहीं, ध्यान दीजिएगा, ये हम लोग इसको सेंटीमीटर में ही इसको रहने दिए हैं, इसको आ, मीटर में नहीं कन्वर्ट किया है। इसका मतलब ये होगा सेवन सेंटीमीटर पर सेकेंड, और ये क्या निकला सेंटीमीटर पर सेकेंड स्क्वायर, इतना एक्सेलरेशन का वैल्यू, ठीक है। तो इसीलिए सेवेंथ पोजीशन पे सेवन सॉरी सेवेंथ सेकेंड पे इसका स्पीड क्या होगा, ये we seven, ये we seven, ये क्या होगा, यहाँ पे चलिए हम लोग कैलकुलेट कर देते हैं, सबका वैल्यू पुट कर देते हैं। यू का वैल्यू है वन वन फाइव और ए का वैल्यू है माइनस फिफ्टीन, तो minus plus minus minus fifteen into seven, ये हो गया one hundred fifteen minus one zero five, ये हो गया ten centimetre per second. This your final answer, दस सेंटीमीटर पर सेकेंड इसका स्पीड होगा। चलिए मूव करते हैं next question, question number ten के तरफ। क्वेश्चन नंबर टेन में स्टूडेंट कह रहा है a particle starting from rest experiences a constant acceleration for twenty seconds. ठीक है, question number ten, starting from rest कहने का मतलब है इसका इनिशियल स्पीड you zero दिया हुआ है, experiences a constant acceleration for twenty second, twenty second तक ये कंटिन्यू एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन में मूव करता है। If it travels a distance y one in the first ten second, चलिए पहला दस सेकेंड में ये कितना डिस्टेंस ट्रैवल करता है, वाई वन डिस्टेंस ट्रैवल करता है, कितना, पहला दस सेकेंड में, चलिए ठीक है। And a distance y two in the next ten second, और फिर फर्दर नेक्स्ट सेकेंड में टेन सेकेंड में फर्दर नेक्स्ट टेन सेकेंड में ये कितना डिस्टेंस ट्रेवल करता है, वाई टू डिस्टेंस ट्रेवल करता है। Then obtain a relation between y one and y two, y one और वाई टू के बीच का रिलेशन हम लोगों को निकालना है। यहाँ पे आपका मान लिया ये कोई व्हीकल इस तरह से चल रहा है, इसका इनिशियल स्पीड you zero दिया हुआ है, ट्वेंटी सेकेंड तक इस तरह से चल रहा है with constant acceleration, constant acceleration, acceleration का वैल्यू नहीं दिया हुआ है। चलिए तो कांस्टेंट एक्सेलरेशन ए मान लेते हैं। वाई वन और वाई टू में रिलेशन ऑब्वियसली भाई क्या है ना कि एक हम रिलेशन लिखेंगे वाई वन के लिए लिखेंगे, एक वाई टू के लिए आप अलग से लिखिए, लेकिन अगेन जैसा कि हम लोग पहले वाले क्वेश्चन में किए थे, अगर आप सिर्फ वाई टू के लिए लिखिएगा तो यहाँ पर का स्पीड निकालना पड़ेगा, तो ऐसे इसलिए क्या करेंगे direct y one plus y two का इक्वेशन लिख देंगे। देखते हैं, मतलब एक रिलेशन जो हमारे पास होगा we have, मान लेते हैं ये पोजीशन ए है गाड़ी का, ये पोजीशन दस सेकंड तक चला, वाई वन डिस्टेंस ट्रैवल किया, ये पोजीशन बी है, फिर दस सेकंड तक चल के ये यहाँ पे आ गया और फिर दस सेकंड में अगला वाई टू डिस्टेंस चला, ठीक है ना। तो we have from A to B, A से बी के लिए देखिए डिस्टेंस आपका वाई वन दिया हुआ है, तो y one S equals to u t plus half at इसका, तो यू का वैल्यू जीरो है, दस सेकेंड तक चला है, plus half into a into ten का स्क्वायर, माने है कि ये एक्सेलरेशन से मूव कर रहा है। तो यहाँ से देखिए इसलिए वाई वन कितना हो गया, ये तो जीरो हो गया, ये हंड्रेड मतलब फिफ्टी ए, ये पहला रिलेशन निकल गया।
Clear है। अगेन ऑल्सो अब दूसरा इक्वेशन के लिए हम क्या करते हैं कि डायरेक्ट ए से सी तक डायरेक्ट लगा देते हैं, ये सी है, ठीक है ना। Also from A to C, अब ए से सी के लिए हम क्यों डायरेक्ट लगा रहे हैं, वही लफड़ा से बचने के लिए कि भाई यहाँ पर स्पीड ना निकालना पड़े, क्योंकि आप यहाँ से यहाँ तक S equals to U T plus half A T square लगाएगा तो यहाँ पर का वैल्यू निकालना पड़ेगा। तो डायरेक्ट हम लगा दिए, मतलब टोटल डिस्प्लेसमेंट क्या हो गया, टोटल एस का value y one plus y two, y one plus y two equals to initial speed zero है, जीरो इंटू टाइम कितना लगा है टेन प्लस टेन मतलब twenty, U T plus half constant acceleration A से मूव कर रहा है, कितना टाइम तक चला ट्वेंटी सेकेंड तक, ट्वेंटी का स्क्वायर। यही इक्वेशन तो लिखना है, आगे तो मैथ्स है, फिर ये हम जो लिख रहे हैं फिजिक्स यही है, फिर उसके बाद तो मैथ्स है, ठीक है। तो यहाँ से देखिए y one plus y two ये तो जीरो हो गया, ये ट्वेंटी का स्क्वायर फोर हंड्रेड, तो ये हो गया टू हंड्रेड ए। क्लियर है। वाई वन और वाई टू में रिलेशन निकालना है तो ऐसा करते हैं, यहाँ से यहाँ से हम लिख सकते हैं a equals to y one by fifty, तो ए के जगह वाई वन बाई फिफ्टी कर देंगे तो कुछ नहीं बचेगा, खाली वाई वन वाई टू में रिलेशन निकल जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया y one plus y two, ठीक है। और यहाँ से या फिर आप डिवाइड भी कर सकते थे, आप जैसे भी कहते कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हो गया टू हंड्रेड, ए का वैल्यू हो गया वाई वन बाई फिफ्टी, तो फिफ्टी से फोर कैंसिल हुआ, ये फोर वाई वन, तो y one plus y two, y one plus y two equals to four y one, four y one. तो यहाँ से ये वाई वन को इधर ले जाते हैं तो वाई टू इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, y two equals to three y one, y two equals to three y one. This is your final answer. Clear. Move करते हैं next question. Question number eleven कह रहा है if the distance y of a particle at time t along a straight line is given by this. कोई पार्टिकल जो है वो किसी स्ट्रेट लाइन पर मूव कर रहा है तो उसका जो डिस्टेंस है y वो टाइम के साथ इस तरह से वेरी कर रहा है। ए वन एक कांस्टेंट होगा, a two t plus a three t square. Clear है। चलिए then the acceleration of the particle will be, तो पार्टिकल का एक्सेलरेशन भाई सिंपल। अब क्या है कि इस तरह की सिचुएशन में हम क्या करते हैं कि इस तरह से डिस्टेंस आपका टाइम के साथ वेरी कर रहा है तो एक्सेलरेशन निकालना है, तो इसको एक बार डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये मेरा क्या निकल जाएगा, वेलोसिटी निकल जाएगा। एक बार इसको डिफ्रेंशिएट किया d y by d t, मतलब d y a one plus a two t plus a three t, इस टर्म को हम डिफ्रेंशिएट करेंगे टाइम के रिस्पेक्ट में। सब प्लस में है तो हम लोग अलग अलग इसको कर सकते हैं, मतलब d a one by d t लिख सकते हैं plus d a two t by d t लिख सकते हैं, प्लस सबको अलग अलग कर देते हैं d a three t square by d t कर सकते हैं। क्लियर है। अब a one a two a three constant है तो कांस्टेंट का आप जब डिफ्रेंशिएट कीजिएगा तो इसका वैल्यू जीरो आ जाता है। प्लस अब ए टू टी, अब ध्यान दीजिएगा तो यहाँ पर ये जो कांस्टेंट है ये पूरा टर्म तो कांस्टेंट नहीं है, ये ए टू कांस्टेंट है तो कांस्टेंट को आप बाहर निकाल सकते हैं, तो ये अंदर में बच जाएगा डी टी, तो d t by d t plus यहाँ भी ये कांस्टेंट है ए थ्री, ए थ्री को भी बाहर निकाल दीजिए तो डिफ्रेंशिएट कीजिए simply d t square by d t.
क्लियर है। फिजिक्स तो यहीं पर था, फिजिक्स तो यहीं पर था, फिजिक्स का कंसेप्ट, आगे तो अब मैथ्स है, ठीक है। ये zero plus a two, time को आप डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं टाइम के रेस्पेक्ट में, तो ये d t by d t one हो गया, क्लियर है। चलिए ये हो गया a three into t square को डिफ्रेंशिएट करेंगे टाइम के रेस्पेक्ट में, तो ये हो जाएगा टू टी, टू टी। अब भाई ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए डिफ्रेंशिएशन का, d x to the power n by d x, ये क्या होता है n x to the power n minus one, clear है। तो यहाँ पर देखिए टी है तो t to the power two है, तो एन के जगह टू, तो टू एक्स के जगह टी, टी का पावर हो गया टू माइनस वन, एन का वैल्यू टी, तो टी का पावर टू माइनस वन मतलब वन, मतलब सीधे टू टी हो गया, समझ रहे हैं। तो यहाँ से फाइनली मेरा स्पीड निकल गया a two plus two a three t, ये मेरा वेलोसिटी निकला है। इसीलिए अब एक्सेलरेशन, तो वेलोसिटी को आप फिर से डिफ्रेंशिएट कीजिएगा टाइम के रेस्पेक्ट में, तो मेरा एक्सेलरेशन दे देगा। मतलब एक्सेलरेशन क्या होता है, d v by d t, d v by d t मतलब d a two plus two a three t by d t. Again चूंकि ये दोनों प्लस में है तो अलग अलग कर सकते हैं, d a two by d t plus, अब यहाँ पे देखिए इसको करेंगे तो टू ए थ्री कांस्टेंट है, टू ए थ्री कांस्टेंट को बाहर निकाल दिए तो d t by d t बच गया, समझ रहे हैं। ये कांस्टेंट का वैल्यू जीरो आ गया, ये d t by d t one होगा, मतलब ये सिंपली हो जाएगा two a three. This your final answer acceleration का, क्लियर है। मूव करते हैं question number twelve. If the displacement y of a particle is proportional to time, question कह रहा है कि कोई डिस्प्लेसमेंट, कोई पार्टिकल जो मूव कर रहा है उसका डिस्प्लेसमेंट जो है टाइम के प्रोपोर्शनल है, ठीक है, टाइम के प्रोपोर्शनल है, that is if दिया भी हुआ है, then the acceleration of the particle will be, तब पार्टिकल का एक्सेलरेशन क्या होगा। चलिए जब डिस्प्लेसमेंट टाइम के प्रोपोर्शनल है तो यहाँ से हम लिख सकते हैं प्रोपोर्शनलिटी साइन हटाएंगे तो क्या होता है, कोई कांस्टेंट आ जाता है, तो के मान लेते हैं, y equals to k t ऐसा लिख सकते हैं। तो एक्सेलरेशन पूछ रहा है कि एक्सेलरेशन क्या होगा भाई, तो इसको ऐसा करते हैं एक बार डिफ्रेंशिएट करके वेलोसिटी निकाल लेते हैं, मतलब v equals to d y by d t, मतलब d k t by d t, यहाँ पर के कांस्टेंट है के, तो ये सिंपल के अंदर में बचेगा d t by d t one हो जाएगा, मतलब वेलोसिटी निकल गया के कांस्टेंट। तो एक्सेलरेशन क्या होगा, जीरो होगा ना, a equals to d v by d t, और किसी आप कांस्टेंट को डिफ्रेंशिएट कीजिएगा टाइम के रिस्पेक्ट में तो वो जीरो हो गया, मतलब acceleration zero is final answer. Move करते हैं next question, question number thirteen. If the displacement y of a particle is proportional to t square, अब यहाँ पे कह रहा है कि डिस्प्लेसमेंट जो है वो टी स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है, ठीक है। If this then what is the initial velocity of the particle, तो पार्टिकल का इनिशियल वेलोसिटी क्या होगा, ध्यान दीजिए, इनिशियल वेलोसिटी पूछ रहा है। सबसे पहले भाई डिस्प्लेसमेंट इस तरह से वेरी कर रहा है, इसको तो आप क्या कीजिए कि प्रोपोर्शनलिटी साइन हटाइए, कांस्टेंट रखिए, ये y equals to k t square हो गया।
अब वेलोसिटी आपसे चाहे इनिशियल पूछे चाहे फाइनल पूछे या आपसे कहे दो सेकंड पर या चार सेकंड पर, कभी भी इस तरह का क्वेश्चन में, इस तरह के सिचुएशन में, तो पहले तो आप वेलोसिटी का रिलेशन निकाल लीजिए कि वेलोसिटी टाइम के साथ कैसे वेरी करता है। तो वो चीज़ के लिए हम क्या करेंगे, डिस्प्लेसमेंट को हम डिफ्रेंशिएट करेंगे, v equals to d y by d t, ठीक है। तो d k t square by d t, अब के कांस्टेंट है, के बाहर निकल गया, d t square by d t, d t square by d t का डिफ्रेंशिएशन टू टी यहाँ पे हम लोग निकाले हैं, के पहले से है तो टू के टी, वेलोसिटी इस तरह से निकल गया। टाइम के साथ वेलोसिटी जो है इस तरह से वेरी कर रहा है। तो हम लोगों से पूछ रहा है what is the initial velocity. Initial velocity, initial velocity कहने का मतलब at t equals to zero, यही ना है। इनिशियल मतलब टी इक्वल्स टू जीरो, जहाँ से हम लोग मोशन को ऑब्जर्व करना शुरू किया वही इनिशियल पोजीशन है, इनिशियल वैल्यू, ठीक है ना। मतलब यही यहाँ पे आपको इनिशियल वैल्यू निकलेगा, इनिशियल वेलोसिटी, तो v का वैल्यू कितना हो जाएगा टू के इंटू टाइम का वैल्यू जीरो रखिए, मतलब जीरो हो गया। क्लियर है। मूव करते हैं next question, question number fourteen की तरफ। In the above question state again, ये पहले वाले क्वेश्चन से तो वहीं पर इसको बेहतर होता सॉल्व करते हैं कि इन the above above question, तो देखिए पहले वाले क्वेश्चन में ये सिचुएशन था कि डिस्प्लेसमेंट टाइम स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है, मतलब यहाँ से y equals to k t square, और यहाँ से हम लोग इनफैक्ट पहले वाले क्वेश्चन में निकाले थे, इसको डिफ्रेंशिएट किए थे, तो ये था स्पीड, इसका वेलोसिटी जो है वो टू के टी था, ठीक है। तो क्वेश्चन का in the above question state whether the body is moving with uniform velocity और यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, या क्या ये कांस्टेंट वेलोसिटी यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव कर रहा है। कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, कुछ कुछ बच्चों को कंफ्यूजन होता है कि ये यूनिफॉर्म वेलोसिटी और कांस्टेंट वेलोसिटी का एक ही है, बिल्कुल एक है। यूनिफॉर्म करने का मतलब हमेशा यूनिफॉर्म है, सेम है, सेम है मतलब कांस्टेंट है, ठीक है। तो यूनिफॉर्म कांस्टेंट कहिए या फिर यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन से क्वेश्चन में कह रहा है, तो देखते हैं उसके लिए क्या करना होगा, हम लोगों को एक्सेलरेशन देखना होगा। अगर एक्सेलरेशन का वैल्यू जीरो आ गया, इसका मतलब एक्सेलरेशन जीरो है, मतलब बड़ी एक्सेलरेशन में मूव नहीं कर रहा है, मतलब कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा है। देखते हैं तो एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, तो d v by d t, velocity हम लोग निकाल रहे हैं, निकाल चुके हैं, this is two k t by d t. अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा टू के कांस्टेंट है तो टू के को बाहर निकालें, d t by d t बच गया, तो टाइम का टाइम के रेस्पेक्ट में वन, मतलब टू के। अब ध्यान दीजिए एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, एक्सेलरेशन कांस्टेंट है कहने का मतलब एक्सेलरेशन का कुछ वैल्यू है, एक्सेलरेशन का कुछ वैल्यू है, एक्सेलरेशन जीरो नहीं है, मतलब पार्टिकल या बॉडी जो है वो कुछ एक्सेलरेशन, कितना एक्सेलरेशन टू के वैल्यू से मूव कर रहा है, मतलब उसका स्पीड वेलोसिटी कंटिन्यू चेंज होगा। तो क्या कह रहा है कि इन यूनिफॉर्म वेलोसिटी से या यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन से, तो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन से मूव कर रहा है, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन मतलब कांस्टेंट एक्सेलरेशन से मूव कर रहा है। अब यहीं पर अगर एनी how यहाँ पर आपको ये टी स्क्वायर की जगह टी क्यूब पावर अगर आपका थ्री दे देता ना, तो आपको फाइनली इसको सॉल्व करते हुए यहाँ पर टू के टी आ जाता या कुछ अलग, लेकिन टी का टर्म आ जाता उसको सॉल्व करते, तो एक्सेलरेशन फिर कांस्टेंट नहीं होता, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन नहीं होता, वेरिएबल हो जाता, टाइम के साथ वेरी करते रहता। लेकिन यहाँ पर टाइम का वैल्यू नहीं है, टाइम का टर्म नहीं आया, दोनों कांस्टेंट है टू और के, मतलब यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है, कांस्टेंट एक्सेलरेशन है, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। क्लियर है। मूव करते हैं next question, question number fifteen की तरफ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कह रहा है student, A scooter moving with uniform acceleration, constant acceleration, covers the distance between two points in six seconds. चलिए, एक स्कूटर जो है दो पॉइंट के बीच का जो डिस्टेंस है, मान लिया आ, ये इस तरह से आ, आ, ये कोई पर्सन जो है लाइक this, ठीक है, ये स्कूटर से मूव कर रहा है और दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस, आगे भी कुछ है क्या, its speed when it passes the second point is this, what will be its velocity when it passes from first point if the distance between the two points is this. तो पहले वाले पॉइंट से ये एक पॉइंट एक पॉइंट ये मान लेते हैं और दूसरा पॉइंट आप देख सकते हैं आ, इसका हम आ, ये मान लेते हैं, ठीक है ना, दूसरा पॉइंट हम ये मान लेते हैं, दूसरा पॉइंट बी मान लेते हैं। तो कह रहा है scooter moving with constant acceleration covers the distance between two points in six second. ये यहाँ से यहाँ कितने टाइम में ये ट्रैवल करता है, सिक्स सेकेंड में ट्रैवल करता है। Its speed when it passes the second point is fifteen metre per second. जब ये यहाँ से पास कर रहा है तब इसका स्पीड है fifteen metre per second. What will be its velocity when it passes from first point. ये पहले पॉइंट ए से जब ये पास कर रहा था तो इसका वेलोसिटी क्या था, यू मान लेते हैं। If the distance between the two points is sixty metre, अगर दोनों के बीच का डिस्टेंस जो है ये सिक्सटी मीटर आपको दे दिया गया, क्लियर है। तो हम लोगों को निकालना है यू का वैल्यू। अगेन अब देखिए एस का वैल्यू, ये आपको एस दिया हुआ है सिक्सटी मीटर, टी दिया हुआ है, वी दिया हुआ है, यू निकालना है, एस का वैल्यू दिया हुआ है। तो अगेन आपका ध्यान जाना चाहिए चौथे वाले रिलेशन में, बहुत आसानी से यहाँ से हम लोग निकाल सकते हैं। तो वी है, देखिए S by T equals to U plus V by two. अब यहाँ से एस का वैल्यू कितना है सिक्सटी, टाइम कितना लगा सिक्स इक्वल्स टू you निकालना है, वी का वैल्यू दिया हुआ है फिफ्टीन डिवाइडेड बाई टू, तो ये यहाँ से आपका हो गया, ये सिक्सटी बाई सिक्स आपका टेन हो गया, टेन हो गया, टेन में टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी होगा, मतलब twenty equals to U plus fifteen, इसलिए यू का वैल्यू कितना हो जाएगा five metre per second is your answer. Clear है। मूव करते हैं next question, question number sixteen के तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कह रहा है in the above question above question at what prior distance from the first point the scooter was at rest. अच्छा देखिए थोड़ा सा इन इस फिगर को इनफैक्ट और थोड़ा बनाना चाहिए था कि यहाँ पर इसका स्पीड कितना निकल गया फाइव मीटर पर सेकेंड, ये फाइव मीटर पर सेकेंड हम लोग निकाल चुके हैं यहाँ पे, ठीक है ना। तो कह रहा है कि एट what prior distance, मतलब इससे कितना पहले डिस्टेंस निकालना है, इसका स्पीड जो है जीरो था। ये तो क्लियर है ना कि ये एक, एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन से मूव कर रहा है, सो that कि इसका स्पीड बढ़ रहा है, फाइव मीटर पर सेकंड से स्पीड बढ़ के फिफ्टीन मीटर पर सेकंड हुआ है सिक्स सेकंड में। मतलब इससे कितना पहले ये स्टार्टिंग में रेस्ट से चलना शुरू किया, तो इससे कितना पहले इसका स्पीड जो है जीरो था, प्रॉब्लम देखेंगे तो स्कूटर वाज एट रेस्ट, मतलब मान लेते हैं इस पॉइंट में, मतलब ये डिस्टेंस हम लोगों को निकालना है, इस डिस्टेंस को हम एस लिख देते हैं, एस डैश लिख देते हैं। तो यहाँ पर ये यू का वैल्यू जीरो दिया हुआ है, कितना पहले ये रेस्ट में था, ये हम लोगों को निकालना है एस डैश। देखिए और क्या क्या दिया हुआ है इस पार्टिकुलर डिस्टेंस के लिए, इस पार्टिकुलर डिस्टेंस के लिए इनिशियल स्पीड you दिया हुआ है, क्या क्या दिया हुआ है पहले लिख लेते हैं। जीरो, फाइनल स्पीड दिया हुआ है फाइव मीटर पर सेकेंड। अब इस डिस्टेंस के लिए ये फाइनल वैल्यू हो गया five metre per second, confusion नहीं होना चाहिए, फाइव मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो हम लोग को एस डैश का वैल्यू निकालना है। अच्छा, हम लोग सारा चीज़ निकाल चुके हैं, एक्सेलरेशन का वैल्यू हम लोग निकाल सकते हैं क्या? ऐसा करते हैं कि ये जो वैल्यू दिया हुआ था यहाँ से हम लोग एक्सेलरेशन का वैल्यू निकाल लेते हैं। कितना कांस्टेंट एक्सेलरेशन से ये मूव कर रहा है, वही कांस्टेंट एक्सेलरेशन से इस पीरियड में भी मूव किया होगा। तो देखिए, क्योंकि आपको सिर्फ ये सिर्फ दो वैल्यू से सिर्फ ये दो वैल्यू से निकालना मुश्किल लग रहा है, तो एक्सेलरेशन का वैल्यू निकाल लेंगे तो हम लोग बहुत आसानी से क्या, देखिए ये इक्वेशन यूज कर लेंगे, v square equal to u square plus two a s. Acceleration निकालना होगा उसके लिए, तो फॉर ए एक्सेलरेशन के लिए एक्सेलरेशन के लिए हम इस बीच का डाटा यूज करते हैं। देखिए इस बीच में अब हम लोग को क्या क्या पता है भाई, v पता है, u पता है, सिक्स टाइम भी पता है, तो हम लोग ये इक्वेशन यूज कर लेते हैं, v equal to u plus a t from A to B. Confusion नहीं होना चाहिए, ए से बी के लिए हम ये रिलेशन यूज कर रहे हैं। अच्छा, ये इस पॉइंट को हम ए डैश लिख देते हैं, ए डैश, क्लियर है। तो ध्यान दीजिएगा, ए से बी के लिए ए से बी के लिए फाइनल वेलोसिटी फिफ्टीन है, इनिशियल वेलोसिटी है five metre per second, plus acceleration का वैल्यू निकालना है, और कितना टाइम इसको लगा था, सिक्स सेकेंड टाइम लगा था। तो एक्सेलरेशन का वैल्यू यहाँ से देखिए निकल गया, फिफ्टीन माइनस टेन हो गया, ten by six, five by three metre per second square. तो इतना ही एक्सेलरेशन से ये इधर भी इस पीरियड में भी मूव किया होगा, तो बहुत आसानी से अब हम लोगों को एक्सेलरेशन का भी वैल्यू निकल गया five by three metre per second square. So for अब A dash to A, A dash to A, ठीक है, यही मतलब यहाँ से यहाँ के लिए। अब हम यहाँ से यहाँ के लिए देखिए हम लोग यूज कर रहे हैं v square equals to u square plus two a s, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक के लिए फाइनल we, final velocity कितना होगा, अब ये हो जाएगा फाइनल वेलोसिटी फाइव, तो ये हो जाएगा फाइव का स्क्वायर, इनिशियल वेलोसिटी भाई रेस्ट में है, यू आपका जीरो है, two a two a acceleration कितना है फाइव बाई थ्री इंटू ये एस कितना है, एस डैश, यही हम लोगों को निकालना था, एस हो गया एस डैश, क्लियर है। यहाँ से देखिए इधर आपका हो गया ट्वेंटी फाइव, इधर हो गया ten by three s dash, इसलिए एस डैश कितना हो गया twenty five into three seventy five by ten, मतलब seven point five metre, clear है। सेवन पॉइंट फाइव मीटर पहले इसका स्पीड जीरो था, ये रेस्ट से चलना शुरू किया था। Question number seventeen, question number seventeen में क्या कह रहा है स्टूडेंट कि two cars are moving towards each other on a straight road with velocity ten and twelve metre per second metre per second respectively. कुछ इस तरह का सिचुएशन है, चलिए देखते हैं। मान लीजिए दो कार है, एक कार यहाँ से दिखाते हैं, एक कार यहाँ से है, ठीक है, चलना शुरू किया, ये ये कितना स्पीड से चल रहा है, टेन मीटर पर सेकेंड, ठीक है।
moving towards each other. और एक मान लीजिए इधर से जा रहा है, एक दूसरा कार जो है इधर से जा रहा है, ये twelve metre per second. Clear है। चलिए moving towards each other when they are one sixty metre apart then each car decelerates at two metre per second square until they stop in order to avoid collision. ठीक है, तो सपोज कीजिए ये टेन मीटर पर सेकंड के स्पीड से इधर से आ रहा था, ठीक है, और ये ट्वेल्व मीटर पर सेकंड के स्पीड से इधर से आ रहा था, इस साइड से आ रहा था। अचानक जब दोनों के बीच का सेपरेशन या गैप जो है एक सौ साठ मीटर होता है, तो यही पोजीशन हम दिखा रहे हैं कि जब दोनों के बीच का सेपरेशन जो है, ये सेपरेशन जो है, ये सेपरेशन कितना है एक सौ साठ मीटर। तो भाई दोनों का ड्राइवर देखता है कि अरे उधर से भी गाड़ी आ रहा है, उधर से भी गाड़ी आ रहा है, तो दोनों क्या करता है, ब्रेक अप्लाई करता है, मतलब रिटार्डेशन में जाना शुरू होगा, मतलब दोनों का स्पीड घटना शुरू होगा। ठीक है, तो वही कह रहा है कि जब एक सौ साठ मीटर अपार्ट पे होते हैं तो दोनों डिसेलेरेट्स करते हैं two metre per second square acceleration से, रिटार्डेशन से, अनटिल they stop. ठीक है, और फाइनली क्या करता है, दोनों ब्रेक लगाता है, रिटार्डेशन में जाता है और दोनों का स्पीड घट जाता है। मान लीजिए ये स्पीड इसका घट गया, ये कार का स्पीड यहाँ पे भी जीरो हो गया, ठीक है, और इसका भी, ये भी रिटार्डेशन में चला तो इसका भी स्पीड जीरो हो गया, और सेम रिटार्डेशन मान के चलिए कि एकदम सेम वैल्यू का इन लोग ब्रेक अप्लाई किया, सेम वैल्यू का ब्रेक अप्लाई किया, मतलब सेम ए दोनों के लिए। क्लियर है, ये सिचुएशन है। और कितना ए का वैल्यू है, two metre per second square, two metre per second square. Obviously मतलब ये रिटार्डेशन में जा रहा है, रिटार्डेशन में जा रहा है, ठीक है, two metre per second square. ठीक है, तो हमसे पूछ रहा है calculate the distance between them when they come to rest. जब ये दोनों रेस्ट में आ चुके हैं तब अब दोनों के बीच का जो है डिस्टेंस कितना होगा, ये इसका वैल्यू हम लोगों को निकालना है। क्लियर है, कैसे सोचेंगे भाई, ये दोनों के बीच का टोटल डिस्टेंस शुरू में हम लोगों को पता था। अगर ये पता चल जाए कि ये जीरो होने तक में ये कितना दूरी चला और ये जीरो होने तक में कितना दूरी चला, मान लेते हैं ये जीरो होने तक में एस वन डिस्टेंस चला, दोनों कुछ अलग डिस्टेंस चला होगा चूँकि दोनों का स्पीड अलग अलग था और ये कुछ अलग डिस्टेंस चला, तो हम लोग एस का वैल्यू नहीं निकाल लेंगे। एस इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, इतना पहले सोच लेना होगा। एस के लिए क्या करेंगे, टोटल जो वन सिक्सटी है, वन सिक्सटी उसमें से माइनस कर देंगे ये एस वन और प्लस एस टू को माइनस कर देंगे तो एस बच जाएगा, S one plus S two को माइनस कर देंगे। तो अब इतना सोच लिए, तो अब इतना सोचने के बाद फिर सोचना होगा कि अच्छा एस वन और एस टू कैसे निकालते हैं। तो फॉर एस वन और एस टू के लिए देखिए एक एक करके, फॉर एस वन ध्यान दीजिए, एस वन के लिए भाई इसका स्पीड धीरे धीरे घट रहा है, स्पीड घटते घटते जीरो हो गया है। Initial speed ten metre per second था, पक्का बात है ये रिटार्डेशन में जा रहा है, रिटार्डेशन में जा रहा है मतलब एक्सेलरेशन का वैल्यू है minus two metre per second square. One thing. Second thing कि उसके लिए हम लोग कौन सा रिलेशन यूज करेंगे भाई, तो v square equals to u square plus two s, ये वाला यूज कर लेंगे, ठीक है ना। यहाँ पर आपको देखिए v square equals to u square, तो v का वैल्यू है जीरो, v का वैल्यू है जीरो इक्वल्स टू you का वैल्यू कितना है ten metre per second square, तो टेन का स्क्वायर, ठीक है, प्लस टू एस। तो यहाँ पर प्लस टू लिखिए, एक्सेलरेशन का वैल्यू माइनस टू लिखिए, या तो direct minus two A S आप फॉर्मूला यूज कर लीजिए, V square equals to U square minus two A S, चूँकि आप जान रहे हैं भाई क्लियर है कि रिटार्डेशन में जा रहा है, स्पीड घटते घटते जीरो हो गया। या फिर अगर इस तरह से प्लस टू ए एस लिखिएगा तो एक्सेलरेशन का वैल्यू माइनस टू लेना पड़ेगा, जैसे भी समझिए, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि आप एक्सेलरेशन का भी आप माइनस वाला फॉर्मूला भी यूज कर लीजिए कि V square equals to U square minus two A S, formula भी माइनस टू एस वाला यूज कर लीजिए और एक्सेलरेशन का वैल्यू भी आप माइनस टू ले लीजिए तो गड़बड़ आ जाएगा, ठीक है। तो टू ए एस और ये एस कितना एस है, डिस्टेंस एस वन, क्लियर है। तो यहाँ से देखिए, यहाँ से ये जीरो इधर है तो zero equals to hundred minus four S one, यहाँ से आप सॉल्व कीजिएगा तो एस वन का वैल्यू कितना हो जाएगा twenty five metre, twenty five metre S one का वैल्यू निकल गया, ठीक है। और फॉर एस टू, अब एस टू के लिए क्या करेंगे, एस टू के लिए तो एस टू के लिए भी अगेन हम लोग यही फॉर्मूला यूज करते हैं, V square equals to U square plus two A S. तो इसका भी अगेन फाइनल स्पीड कितना हो गया है, जीरो हो गया है, ठीक है। इनिशियल स्पीड इसका कितना था, ट्वेल्व था, तो ट्वेल्व का स्क्वायर प्लस टू इंटू कितना एक्सेलरेशन से ये मूव कर रहा है, two metre per second square, मतलब रिटार्डेशन में जा रहा है तो माइनस टू ले लेंगे, ठीक है, इंटू ये डिस्टेंस कितना है एस टू, तो यहाँ से देखिए ये जीरो हो गया, ये वन फोर्टी फोर, ये माइनस फोर एस टू, तो इसलिए एस टू कितना हो गया थर्टी सिक्स मीटर। अब ध्यान दीजिए, हम यहाँ पे वैल्यू पुट कर देते हैं, one sixty minus S one का वैल्यू है ट्वेंटी फाइव और प्लस एस टू का वैल्यू है थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स ये है वन सिक्सटी माइनस ग्यारह तीन पाँच एक छः, ये हो गया मतलब हंड्रेड मतलब ninety nine metre is your answer. Question number seventeen. Move करते हैं next question, question number eighteen की तरफ। क्वेश्चन नंबर एटीन में स्टूडेंट कह रहा है a particle slides down from the top of a smooth inclined plane from rest. एक स्मूथ इंक्लाइंड प्लेन है, क्वेश्चन नंबर एटीन, एक स्मूथ इंक्लाइंड प्लेन है, इंक्लाइंड प्लेन है इस तरह से, मतलब ये ग्राउंड के साथ, ये आपका ग्राउंड है, सर्टेन एंगल मान लिया थीटा एंगल बना रहा है। तो क्वेश्चन कह रहा है a particle slides down from the top of a smooth inclined plane from rest, मान लिया कोई ब्लॉक है, ठीक है, ये मान लिया रेस्ट से चलना शुरू होता है इस इंक्लाइंड प्लेन पे, ठीक है। If the length of the plane is thirty nine point two metre, अच्छा इस आ, ये जो इंक्लाइंड प्लेन है इसका लेंथ दिया हुआ है thirty nine point two metre, ये आप समझ रहे हैं यहाँ तक ये लेंथ आपको दिया हुआ है, ठीक है। थोड़ा नीचे करके बनाना चाहिए था anyway. And its inclination is thirty degree, ये इंक्लाइनेशन भी आपका ग्राउंड के साथ दिया हुआ है, this is thirty degree. Then calculate the time taken by the particle to reach the foot of the plane. तो इसको ये यहाँ तक, इसके फुट तक, बॉटम तक आने में कितना टाइम लगा, ये हम लोगों को निकालना है।
अगेन कैसे सोचेंगे भाई, देखिए क्या है कि ये पार्टिकल जो है क्यों नीचे आ रहा है, नीचे क्यों आ रहा है, तो सर्टेन है इसका शुरू में तो स्पीड जीरो था, ये स्पीड जीरो था, ये नीचे आया है, ये नीचे आया है मतलब चल के आया है, मतलब मोशन में, मतलब इसका सर्टेन वेलोसिटी है, तो वेलोसिटी तो इसका जीरो था शुरू में, तो ये वेलोसिटी इसका फिर आ कहाँ से गया, इसका मतलब है कि एक्सेलरेशन के कारण आया होगा, क्योंकि एक्सेलरेशन के कारण ही तो वेलोसिटी चेंज होता है। वेलोसिटी जीरो था मतलब एक्सेलरेशन कुछ हुआ होगा, इसके कारण इसका वेलोसिटी कुछ जीरो से चेंज हुआ, तो जीरो से चेंज क्या होगा, मतलब बढ़ेगा। क्लियर है। तो एक्सेलरेशन कौन सा इस पे लग रहा है, कोई इसको पुश तो किया नहीं है, ऐसा तो कुछ क्वेश्चन में दिया नहीं है, या इसको सर्टेन एक्सेलरेशन से इस तरह से हम ले जा रहे हैं ऐसा कुछ तो दिया नहीं है, ये इसको हम छोड़ दिए जीरो स्पीड से, मतलब इसको हम छोड़ें तो फिर ये नीचे ऐसे आ गया, क्वेश्चन में दिया हुआ है। इसका मतलब है ये चल रहा है, एक ही एक्सेलरेशन यहाँ पे है जो कि होता है आपका acceleration due to gravity G. और अब ध्यान दीजिए, थोड़ा सा यहाँ पे परेशानी हो सकता है, जबकि इस तरह का बहुत बार काम हम लोग आगे न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन ये सब में बहुत बहुत जगह आपको करना पड़ेगा, फ्रिक्वेंटली एकदम करना पड़ेगा, ठीक है। तो जी एक्सेलरेशन देखिए, ये जी एक्सेलरेशन नीचे की ओर लग रहा है, ये तो वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगता है, having value nine point eight metre per second square, इतना इसका वैल्यू होता है, ये पता है आप लोग जान रहे हैं, पहले से पढ़ के आए हैं। तो ये देखिए, ये जी जब नीचे की ओर लगेगा, ये जी नीचे की ओर लगा, जी नीचे की ओर लगा, तो इसका ये तो इंक्लाइन प्लेन की तरफ चल रहा है, डायरेक्ट ऐसे वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में तो नीचे नहीं जा रहा है। डायरेक्ट अगर ये नीचे जाता, जैसे छोड़ देते हैं डायरेक्ट, आ, इसके पहले वाले चैप्टर में हम लोग कोई क्वेश्चन को सॉल्व किए थे, हाँ, एक बॉल को छोड़े या फ्लोर के कॉन्टैक्ट में रहा इस तरह से, ठीक है। एनीवे, तो तब तो इसका एक्सेलरेशन सीधे हम लोग जी ले लेते हैं, लेकिन अब ये तो जा रहा है इंक्लाइन की तरफ, तो इस जी का कितना कंपोनेंट है, कितना वैल्यू है इस तरफ, वही वैल्यू हम लोगों को लेना होगा। तो सिंपल मैथ से देखिए, अगर ये जी है, ये जी है, ये ये थर्टी डिग्री थीटा है, तो इस डायरेक्शन में इसका जो कंपोनेंट हो जाता है जी साइन थीटा। थोड़ा सा परेशानी हो सकता है कुछ स्टूडेंट को, फ्रिक्वेंटली ये सब आगे यूज होता है, आप इसको ट्रिक के फॉर्म में भी याद रख सकते हैं। भाई स्लोप साइड में जो इसका कंपोनेंट होगा, एस से स्लोप होता है, एस से स्लोप और एस से साइन थीटा, तो आप इस तरीके से इसको हमेशा याद रखिए, उतना फिर ब्रेक करने का जरूरत नहीं है, कॉस थीटा साइन थीटा ये सब कुछ लगाने का जरूरत नहीं है, अदरवाइज मैथमेटिकली आप करके देख सकते हैं इस राइट एंगल ट्राइंगल में, ठीक है। तो इस डायरेक्शन में इसका कंपोनेंट हो जाएगा जी साइन थीटा, मतलब ये कितना एक्सेलरेशन से मूव कर रहा है यहाँ पर, फाइनली कहने का मतलब हो गया ये कितना इसका एक्सेलरेशन है, जी साइन थीटा इसका एक्सेलरेशन है, इसका इनिशियल स्पीड you दिया हुआ है जीरो है, कितना डिस्टेंस से ट्रेवल किया है thirty nine point two metre distance travel किया है। तो हम लोगों को निकालना था क्वेश्चन नंबर एटीन में, क्वेश्चन नंबर एटीन में कि calculate the time taken by the particle, कितना टाइम लगा, t equals to T, मतलब टाइम का वैल्यू हम लोगों को निकालना है, मतलब t equals to sign of interrogation. तो इतना पहले आपको सोच लेना होगा कि भाई ये सब चीज़ दिया हुआ है, टाइम का वैल्यू निकालना है, तो कैसे सोचेंगे भाई, डायरेक्टली फॉर्मूला हमारे लिए बेहतर होगा S equals to U T plus half A T square. क्यों, S equals to U T, U T वाला टर्म तो कैंसिल हो जाएगा जीरो के चलते, हाफ ए भी पता है, टी स्क्वायर, वहाँ से टी निकल जाएगा, ठीक है। तो we have देखिए S equals to U T plus half A T square, ये फॉर्मूला होता है। चलिए एस डिस्टेंस कितना है thirty nine point two, in fact confusion नहीं होना चाहिए। देखिए ये इनफैक्ट डिस्प्लेसमेंट होता है, डिस्प्लेसमेंट होता है तो स्ट्रेट लाइन मूव कर रहे हैं, जितना डिस्टेंस है उतना ही डिस्प्लेसमेंट है, जो भी इसलिए डिस्टेंस बहुत बार कह देते हैं, otherwise concept should be clear, this is your displacement, ठीक है। तो thirty nine point two, U का वैल्यू जीरो है तो जीरो इंटू टाइम, यही टी तो वैल्यू हम लोगों को निकालना है, प्लस हाफ इंटू एक्सेलरेशन का वैल्यू हो गया g sine theta into T का वैल्यू निकालना है टी स्क्वायर। चलिए ठीक है, देखते हैं thirty nine point two, G का वैल्यू टेन ले सकते हैं, कुछ क्वेश्चन में ऐसा दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर एटीन में ऐसा कुछ दिया नहीं है, जी का वैल्यू नाइन पॉइंट एट ही लेते हैं। तो हाफ इंटू जी का वैल्यू नाइन पॉइंट एट, ये टर्म आपका जीरो हो गया, इंटू साइन थीटा, ध्यान दीजिएगा थर्टी डिग्री दिया हुआ है तो साइन थर्टी डिग्री का वैल्यू कितना हो जाएगा, sine thirty degree, sine theta मतलब sine thirty degree, thirty degree का वैल्यू होता है हाफ, क्लियर है। ये भी आपको दिया होता है साइन थीटा का, साइन थर्टी डिग्री का वैल्यू हाफ रख दिए इंटू टी स्क्वायर, क्लियर है। देखिए ये आपका फोर पॉइंट नाइन यहाँ से ये कैंसिल हो गया और ये टू को इधर ले आते हैं, thirty nine point two into two divided by ये four point nine equals to T square, यहाँ से ये आपका हो जाएगा फोर सेकेंड आंसर। चलिए मूव करते हैं next question, question number nineteen के तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में कह रहा है in the above question what will be its velocity when it reaches the bottom of the incline plane. जब ये बॉटम पे पहुंच रहा है तब इसका स्पीड कितना है, तब इसका मैं उसका वेलोसिटी कितना है। ध्यान दीजिएगा इनिशियल स्पीड जीरो है, फाइनल स्पीड भी आपको निकालना है, एक्सेलरेशन का वैल्यू हम लोगों को निकल चुका है जी बाई टू, ठीक है। तो यहाँ से देखिए you zero है, फाइनल स्पीड भी निकालना है, एक्सेलरेशन जी साइन थीटा, मतलब ये हम लोगों को दिया हुआ जी का value nine point eight, acceleration sine theta मतलब साइन थर्टी डिग्री, मतलब ये हाफ हो गया, मतलब nine point eight into half मतलब फोर पॉइंट नाइन, एक्सेलरेशन भी दिया हुआ है, ठीक है। और क्या दिया हुआ है, डिस्टेंस भी दिया हुआ है आपका thirty nine point two metre. तो वेलोसिटी नहीं निकल जाएगा, कितना स्पीड ये यहाँ पे पहुंचने के बाद इसका स्पीड हुआ, कौन सा इक्वेशन यूज करेंगे, v square equals to U square plus two A S. यहाँ से बहुत आसानी से यू ए एस सब पता है, यू ए एस सब पता है, तो v square equals to U square plus two A S. देखिए यहाँ से we square का वैल्यू कितना हो जाएगा, you square तो जीरो है तो जीरो हो गया, प्लस टू इंटू ए का वैल्यू है four point nine into S कितना है thirty nine point two, clear है। इसलिए v का वैल्यू कितना हो जाएगा root under two into four point nine into thirty nine point two. इसको जब आप सॉल्व कीजिएगा तो इसका वैल्यू आ जाता है लगभग nineteen point six metre per second is your answer.
क्लियर है स्टूडेंट? मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। कह रहा है theoretical question, is it correct to say that if the acceleration is zero the particle can not be moving. अगर एक्सेलरेशन जीरो है तो क्या हम ये कह सकते हैं कि पार्टिकल मूव ही नहीं कर रहा है? गलत बात है भाई। एक्सेलरेशन जीरो है मतलब हो सकता है कि पार्टिकल जो है पार्टिकल रेस्ट में भी हो सकता है, पार्टिकल हो सकता है कि रेस्ट में हो। अगर रेस्ट में है तो भी तो एक्सेलरेशन जीरो है, हम तो रुके ही हुए हैं, नहीं स्पीड भी नहीं है। लेकिन अगर हम कांस्टेंट स्पीड में जा रहे हैं, कांस्टेंट स्पीड में जा रहे हैं तो भी तो एक्सेलरेशन जीरो होगा। हम कंटिन्यू दो मीटर पर सेकंड के स्पीड से हमेशा दो मीटर पर सेकंड के चल तो रहे हैं, मोशन में तो है, एक्सेलरेशन जीरो है। इसलिए ये कहना गलत होगा कि अगर एक्सेलरेशन जीरो है तो मूव ही नहीं कर रहा है। चलिए, is it correct to say that the equation this holds for all motion in one dimension. ठीक है, ये इक्वेशन आपको दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में। इक्वेशन आपको क्या दिया हुआ है, x equals to x naught plus v naught t plus half a naught t square. ये इक्वेशन आपको दिया हुआ है तो कह रहा है hold for all motion in one dimension. ध्यान दीजिए, पहले तो इस इक्वेशन को समझिए। इस इक्वेशन को, ये ये इक्वेशन इनफैक्ट है क्या, ये इक्वेशन शो कर रहा है कि कोई पार्टिकल का आपका पोजीशन दिखा रहा है किसी टाइम टी पे, किसी टाइम टी पे इसका पोजीशन दिखा रहा है एक्स not. देखिए यहाँ पे एक्स not है, ये इसको we not कहते हैं, ये ए नॉट है। मतलब एक्स not कहने का मतलब इसका initial position, initial position. V naught कहने का मतलब इनिशियल वेलोसिटी, ए not कहने का मतलब इसका इनिशियल एक्सेलरेशन जीरो। ठीक है, देखिए ये एक्स not को अगर हम इधर ले जाएं तो इधर हो जाएगा एक्स माइनस एक्स not, इधर हो जाएगा v naught t plus half a naught t square. देखिए यही एक्स माइनस एक्स not, ये क्या हो गया, एक्स हो गया पार्टिकल का पोजीशन टाइम टी पर, टाइम टी पे पार्टिकल का क्या पोजीशन है, ये इसी के लिए ये रिलेशन आपको दिया हुआ है। मतलब ये इसका फाइनल पोजीशन है एक्स not, ये इनिशियल पोजीशन, तो final position minus initial position, इसी को तो हम डिस्प्लेसमेंट कहते हैं। ठीक है, ये रिलेशन कुछ नया नहीं है, S equals to U T plus half A T square. V naught आपका इनिशियल वेलोसिटी जिसको हम यू से रिप्रेजेंट करते हैं, यू टी हाफ ये a naught constant acceleration a से मूव करना है तो इसको ए से रिप्रेजेंट करते हैं, ए टी स्क्वायर। ये रिलेशन आपको कुछ नहीं है, ये रिलेशन भी हम लोग यूज करते हैं, लेकिन आप ऑब्वियसली अगर बिल्कुल आप class eleventh level board level की तैयारी कर रहे हैं तो उतना इस तरह के रिलेशन को यूज करने की आवश्यकता है नहीं, अदरवाइज कंपटीशन लेवल में थोड़ा बहुत यूज करना होता है। तो S equals to U T plus half T square आप समझ सकते हैं। तो भाई ये रिलेशन हम लोग कब यूज करते हैं, जब पार्टिकल कांस्टेंट एक्सेलरेशन में मूव करता है। ठीक है, तो क्वेश्चन हमसे कह रहा था कि is it correct, ये कहना सही है कि holds for all motion in one dimension, ये रिलेशन जो है सभी तरह के मोशन के लिए वैलिड है? नहीं, सभी तरह के मोशन के लिए वैलिड नहीं है ये रिलेशन। मतलब ये रिलेशन आपका सिर्फ और सिर्फ जब पार्टिकल कांस्टेंट एक्सेलरेशन से मूव कर रहा है तभी वैलिड होता है। क्लियर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन आगे कह रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में, is it correct to say that the instantaneous velocity vector is always in the direction of motion, कि इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी का जो डायरेक्शन होता है हमेशा मोशन के डायरेक्शन में होता है। ऑब्वियस है भाई, ये सब मतलब इतना बेसिक बात आप समझ सकते हैं। कहीं भी पार्टिकल मान ले मूव कर रहा है, कोई बॉडी जो है इस तरह से मूव कर रहा है, तो अगर इस तरह का मोशन आपका इधर मोशन है, इसका मतलब कि इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी का डायरेक्शन भी इधर ही है।
अगर ये बॉडी मान लिया कि ये पर्सन जो है, ये पर्सन मान लिया अगर मान लिया इधर मूव करे, इधर इस तरफ आ रहा है, तो इस तरफ आ रहा है तो इसका इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी का डायरेक्शन भी इधर ही है। कहीं भी मान लिया कर्व पाथ पर कहीं जा रहा है, मान लिया अगर इस तरफ से मूव कर रहा है, कर्व पाथ पर इस तरह से ऐसे मूव कर रहा है, तो किसी भी पार्टिकुलर इंस्टेंट पे वेलोसिटी का डायरेक्शन भी इधर ही होगा, वेलोसिटी का डायरेक्शन भी इधर ही होगा। लेकिन अगर सपोज कीजिए कि कर्व पाथ पे इधर आ रहा है, इस तरफ से आ रहा है, तो इस तरफ से आ रहा है तो किसी भी पार्टिकुलर इंस्टेंट पे वेलोसिटी वेक्टर का डायरेक्शन भी इधर ही होगा, इधर ही होगा। जिस डायरेक्शन में मोशन होगा उसी डायरेक्शन में। ये ऐसे चढ़ रहा है तो मोशन ऊपर की ओर हो रहा है यहाँ पे, तो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी का डायरेक्शन भी ऊपर की ओर उसी डायरेक्शन में रहेगा, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर तो यस इसका आंसर हो जाएगा ट्वेंटी थ्री में कह रहा है is it correct to say that the instantaneous acceleration vector is always in the direction of motion. हमेशा जिस डायरेक्शन में मोशन होता है इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन का डायरेक्शन भी हमेशा उसी डायरेक्शन में होता है, कोई ज़रूरी नहीं है। देखिए ट्वेंटी थ्री के लिए बहुत सारे एग्जाम्पल यहाँ पे आपको मिल जाएगा। आप जैसे मोशन अंडर ग्रेविटी में, मोशन अंडर ग्रेविटी में क्या होता है कि जब आप सपोज कीजिए आप किसी बॉल को ऊपर की ओर प्रोजेक्ट करते हैं, आप किसी बॉल को ऊपर की ओर प्रोजेक्ट किए तो मोशन आपका ऊपर की ओर है, बॉल का मोशन किधर है, ऊपर की ओर है, लेकिन बॉल पे जो एक्सेलरेशन लग रहा होता है, कौन सा acceleration, acceleration due to gravity, ये नीचे की ओर लग रहा होता है। तो जिस डायरेक्शन में मोशन है उस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन नहीं है, मोशन की अपोजिट डायरेक्शन में एक्सेलरेशन है। और क्वेश्चन कह रहा था कि ये क्या ये कहना सही है कि इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन वेक्टर जो होगा वो ऑलवेज मोशन के डायरेक्शन में होगा? गलत है भाई, मोशन ऊपर है, एक्सेलरेशन नीचे है। और भी एग्जाम्पल प्रोजेक्टाइल मोशन आप पढ़िएगा, projectile motion two D motion आप पढ़िएगा। प्रोजेक्टाइल मोशन में देखिए, प्रोजेक्टाइल मोशन में अभी क्या है कि जब पार्टिकल जब ये ऊपर की ओर जा रहा होता है, ऊपर की ओर जा रहा था तो मोशन आपका ऊपर की ओर है, मोशन ऊपर की ओर है, लेकिन एक्सेलरेशन तो नीचे की ओर लगते रहता है। फिर जब यहाँ से यहाँ हाइट, मैक्सिमम हाइट से जब ये नीचे आता है तो ठीक है, मोशन भी नीचे है, एक्सेलरेशन भी नीचे, वहाँ तो ठीक है, लेकिन अपवर्ड जब जा रहा होता है तो भी उस केस में आप देख सकते हैं, तो ये कोई जरूरी नहीं है। मूव करते हैं next question, question number twenty four की तरफ। स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर चौबीस हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस में आपका सिचुएशन दिया गया है, आप देख सकते हैं दो फिक्स पुल्ली ए और बी, दो फिक्स पुल्ली आपको दिया गया है, एक मास से इस तरह से कनेक्टेड है, ठीक है। इस दोनों एंड को, इसके एक एंड को ये पी से शो किया गया है, एक दूसरे एंड को पी क्यू से शो किया गया है। तो दोनों एंड को अगर we speed से डाउनवर्ड डायरेक्शन में मूव हम कराएं, मतलब सपोज कीजिए कि एक आदमी इस एंड को पकड़ के we speed से इसको नीचे को ऐसे खींचना शुरू किया, कितना स्पीड से, we speed से, ठीक है। और एक दूसरा आदमी इसको पकड़ के इसको भी we speed से, we speed से, we speed कहने का मतलब है मान लिया we metre पर सेकेंड, मतलब हर एक सेकेंड में मीटर पर सेकेंड, मतलब हर एक सेकेंड में वो कितना कितना मीटर इसको चला रहा है, भी मीटर नीचे की ओर खींच दे रहा है। फिर अगला सेकंड हुआ, फिर भी मीटर नीचे की ओर खींच दिया अगला एक सेकंड, समझ रहे हैं कहने का ये मतलब होता है। तो इसी को हम कहते हैं कि भी मीटर पर सेकंड की स्पीड से इसको ऐसे डाउनवर्ड डायरेक्शन में दोनों तरफ से खींचना शुरू किया गया। तो क्या होगा, ये ब्लॉक ऊपर की ओर मूव करना शुरू करेगा, ऊपर की ओर मूव करना, तो ये कितना स्पीड से ऊपर की ओर मूव करेगा, मान लिया भी डैश, तो यही हम लोगों को निकालना है।
ठीक है, क्या होगा, आप जैसे ही इसको डाउनवर्ड डायरेक्शन में मूव करना शुरू कीजिएगा, अब ये स्ट्रिंग देखिए ये ऊपर की ओर आना शुरू होगा, मतलब ये जो स्ट्रिंग का लेंथ है ये एल, ये जो स्ट्रिंग का लेंथ है ये एल जो है उसी स्पीड से घटना शुरू करेगा, उसी स्पीड से घटना शुरू करेगा। ये हर एक सेकंड में कितना डिस्टेंस नीचे की ओर चला, भी मीटर, भी मीटर। तो हर एक सेकंड में ये जो स्ट्रिंग जो अभी जिसका लेंथ एल है, इस पार्टिकुलर सिचुएशन में पार्टिकुलर मोमेंट पे जब ये एंगल थीटा है, ये डिस्टेंस वाई है, और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा ये ए तो फिक्स रहेगा, ये सेपरेशन हमेशा फिक्स रहेगा, हमेशा फिक्स रहेगा, ये हमेशा फिक्स रहेगा। तब आपको सीन आपको दिया गया है। तो जैसे ही आप खींचना शुरू कीजिएगा तो एल भी आपको उसी रेट से घटने लगेगा। हर एक सेकंड में ये नीचे जाएगा भी मीटर, तो ये भी भी मीटर घट जाएगा, एल का लेंथ भी मीटर घट जाएगा। समझ रहे हैं? कहने का मतलब है कि आपको दिया हुआ है minus D L by D T का value v, D L by D T मतलब एल जो है वो टाइम के साथ घट रहा है, माइनस साइन लिए किस रेट से घट रहा है, किस स्पीड से घट रहा है, भी स्पीड से घट रहा है। समझ गए कहने का मतलब। चलिए, तो ये आपको दिया हुआ है, हम लोगों को निकालना है कि ये कितना स्पीड से अपवर्ड डायरेक्शन में मतलब ऊपर की ओर मूव कर रहा है। तो ध्यान दीजिए ये डिस्टेंस आपका y है, ये डिस्टेंस y है, तो अब ये डिस्टेंस आपको, ये आपको क्या निकालना है, dy by D T निकालना, मतलब minus d y by d t निकालना है। क्यों भाई, क्योंकि y भी आपका घट रहा है, ये ऊपर की ओर जा रहा है, ये ऊपर की ओर जा रहा है, तो किस रेट से, क्या कह रहा है, फाइंड the speed, कितने स्पीड से ये ऊपर की ओर जा रहा है। तो जितना स्पीड से ये ऊपर की ओर जाएगा उसी रेट से, उसी रेट से आपका ये y जो है, y का सेपरेशन जो है, y का लेंथ जो है वो घटने लगेगा, मतलब minus d y by d t हमको निकालना है। ये minus d y by d t यही होगा we dash का वैल्यू, जितना स्पीड से ये ऊपर जाएगा। क्लियर है सिचुएशन? इतना आपको पहले सोच लेना होगा कि भाई minus d L by d t question के हिसाब से minus d L by d t का वैल्यू भी हो गया, minus d y by d t हम लोगों को निकालना है। यहाँ पे दोनों पुल्ली फिक्स है, यहाँ पर ये ए जो लेंथ है ये सेपरेशन भी हमेशा मेंटेन रहेगा, ये से ये तो ये घटेगा, वाई भी घटेगा, एल भी घटेगा, लेकिन ये सेपरेशन मेंटेन रहेगा। इतना हम समझ लिए। थीटा हम लोगों को दिया हुआ है, दो चीज़ हम लोगों को दिया हुआ है, वी और थीटा। क्वेश्चन में सिर्फ यही दो चीज़ दिया हुआ है, ठीक है, v और थीटा। तो v और थीटा के टर्म में या L और y के टर्म में भी आप निकाल सकते हैं। देखते हैं कैसे सोचेंगे। तो भाई जाहिर सा बात है, देखिए पहले तो आपका ध्यान जाएगा दो चीज़ पे। एक तो क्या है कि आपको जो वैल्यू दिया गया है वो d L by d t के टर्म में दिया गया है, ठीक है ना, मतलब कुछ डिफ्रेंसिएशन वाला ऐसा कुछ सीन आना चाहिए, कुछ इक्वेशन आना चाहिए सो that कि हम लोग यूज कर सके d L by d t, ठीक है। दूसरा, L और Y में, L के टर्म में दिया हुआ एक वैल्यू, Y के टर्म में वैल्यू निकालना है, तो कुछ ऐसा रिलेशन निकालना होगा L और Y के बीच में। तो बहुत आसानी से आप यहाँ पे देख सकते हैं इस राइट एंगल ट्राइंगल में, ये जो समकोण त्रिभुज है, इसमें यहाँ पर क्या है, ये हाइपोटेनियस है। जब एंगल थीटा है इस पर्टिकुलर मोमेंट पे, जब एंगल थीटा है, ये लेंथ एल है, ये वाई है, ये ए है, जो कि ये तो फिक्स रहेगा, तो हम लोग यहाँ से लिख सकते हैं we have L आपका हाइपोटेनियस है तो हाइपोटेनियस का स्क्वायर, ये परपेंडिकुलर का square, y square plus a square, ये रिलेशन हम लोगों को मिल गया। अच्छा, अब चूंकि डिफ्रेंशिएशन के टर्म में कुछ वैल्यू दिया हुआ है तो हम लोग ऐसा करते हैं दोनों तरफ हम लोग टाइम के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, मतलब d L square by d t और इधर हो गया equals to d y square by d t plus d a square by d t, clear है, डी टी। चलिए अब ये डी एल स्क्वायर, तो डायरेक्ट एल स्क्वायर को हम टी के रिस्पेक्ट में तो डिफ्रेंशिएट कर नहीं सकते हैं, तो पहले एल स्क्वायर को हमको करना होगा एल के रिस्पेक्ट में, तो डी एल, और फिर एल को करना होगा टी के रिस्पेक्ट में। देखिए ये चीज़ एक ही बात है, D L D L cut जाएगा तो d L square by d t रहेगा, d L square by d t. अब डी एल स्क्वायर को हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं एल के रिस्पेक्ट में, d L by d t का वैल्यू रख देंगे। समझ रहे हैं आप, सिंपल मैथ्स है, फिजिक्स आपका बस यहाँ यहाँ तक था, बल्कि कहें कि यहीं तक था फिजिक्स, ठीक है। तो डी वाई स्क्वायर इसको भी इसी तरह करेंगे, एक बार डी वाई स्क्वायर तो एक बार वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे, फिर इंटू ये d y by d t plus, अब ध्यान दीजिएगा ये ए तो हमेशा कांस्टेंट है ना, ये तो कांस्टेंट है, तो डी ए का कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन ये जीरो हो जाएगा, क्लियर है। चलिए अब यहाँ से देखिए हम आगे बढ़ रहे हैं, d L square by d L, L square को एल के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो इसका हो जाएगा differentiation two L into d L by d t, d L by d t को हम लिख देते हैं minus v, d L by d t क्या हो जाएगा, माइनस we हो जाएगा, ठीक है। चलिए इधर आपका बचेगा ये डी वाई स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन वाई के रिस्पेक्ट में, ये हो गया आपका two y into two y और इंटू ये हो गया d y by d t, जो कि हम लोगों को निकालना है। क्लियर बात है स्टूडेंट। चलिए अब यहाँ से यहाँ से देखिए टू और टू कैंसिल हो गया, ठीक है, टू और टू कैंसिल हो गया, तो d y by d t, d y by d t, d y by d t क्या हो जाएगा, इसको हम ऐसा करते हैं ये y को इधर ले आते हैं, तो L by y into minus v, L by y minus v, ये y आपका इधर आ गया। अब यहाँ से देखिए L by y, L by y, तो इस ट्राइंगल में इस ट्राइंगल में अगर हम कॉस थीटा लिखें तो कॉस थीटा क्या होगा, यहाँ पे cos theta, cos theta equals to base by hypotenuse, ठीक है। तो बेस आपका क्या होगा, बेस आपका हो गया y, sorry cos theta equals to क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए बेस y हो गया, ठीक है, और आपका ये हाइपोटेनस कितना हो गया, l हो गया। तो cos theta equals to y by L, cos theta equals to y by L होता है, तो ये l by Y है, l by Y है, तो l by Y क्या हो जाएगा, one by cos theta, cos theta y by L, तो वन बाई कॉस थीटा क्या होगा, l by Y, इधर भी उलट जाएगा, तो one by cos theta into minus v, तो ये हो जाएगा minus v by cos theta. ये मेरा निकला d y by d t का वैल्यू, इसलिए minus d y by d t, कितना हो जाएगा, माइनस क्यों ले रहे हैं, क्योंकि भाई ये y जो है ये घट रहा है, ये तो घट रहा है ना टाइम के साथ, जैसे जैसे ऊपर जा रहा है ये y जो है घटते जा रहा है घटते जा रहा है। वही स्पीड हम लोगों को लेना, y अगर बढ़ते जाता, मान लीजिए नीचे की ओर आते रहता, इसको कोई छोड़ देता, ठीक है ना, तो नीचे की ओर आता तो y बढ़ता, तब dy by D T हम लेते, समझ में आ रहा है, ठीक है। तो minus d y by d t क्या करेंगे, फिर से माइनस से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, simple v by cos theta is your answer. Move करते हैं next question, question number twenty five की तरफ। Question number twenty five student कह रहा है the position of a particle at any time t is given by, किसी पार्टिकल का पोजीशन। अब एस, अब यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए आपका, देखिए क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है एस ब्रैकेट में टी, ये ब्रैकेट में टी लिखने का मतलब होता है कि ये जो डिस्प्लेसमेंट है एस जो है वो टाइम का फंक्शन है, टाइम के साथ वेरी कर रहा है, तो इसलिए कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। आप सिंपली इसको ऐसे लिख सकते हैं S equals to V naught by B into one minus e to the power minus b t, where b greater than zero, b जो है वो ग्रेटर देन जीरो है एंड we not are constant, मतलब ये दोनों आपका b greater than zero है और साथ ही साथ ये दोनों के दोनों कांस्टेंट है, मतलब कांस्टेंट है। तो ये डिस्प्लेसमेंट को इसको थोड़ा सा हम लोग अरेंज कर लीजिए, we not by B हो गया, मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो गया V naught by B e to the power minus b t. Question हमसे कह रहा है what is the velocity of the particle, अलग अलग टाइम का तीन वैल्यू दिया गया है तो उस पर हमको वेलोसिटी का वैल्यू निकालना है। तो भाई क्या करेंगे, डिस्प्लेसमेंट जब दिया हो तो सबसे पहले हम किसी भी टाइम टी पर वेलोसिटी निकालते हैं। तो एट एनी टाइम टी पर वेलोसिटी निकालने के लिए क्या होगा, v equals to d s by d t, इसको टाइम के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे। देखिए अलग करने से क्या बेनिफिट हुआ, ये टाइम ये आपका कांस्टेंट है we not by B, तो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये तो जीरो हो गया, ये जीरो हो गया। ये टोटल टर्म को आप टाइम के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो यहाँ पे v naught by b constant है तो इसको बाहर कर देते हैं डिफ्रेंशिएशन के बाहर, और इन टू अब इसको हम डिफ्रेंशिएट करते हैं e to the power minus b t by d t. Clear है। अब यहाँ से देखिए ये माइनस we, ये मेरा निकल गया, यही मेरा वेलोसिटी निकल रहा minus v naught by b into अब e to the power minus b t के टर्म में तो ये माइनस बी जो कांस्टेंट है ये इससे मल्टीप्लाई हो गया और ये हो गया e to the power minus b t. Clear है। चलिए अब ये हो गया, आ, ये यहाँ से माइनस माइनस प्लस हो गया, बी से बी कैंसिल हो गया, तो ये हो गया v naught e to the power minus b t. Clear है। अब यहाँ पर देखिए डिफ्रेंशिएशन में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, e to the power minus b t को हम पहले बी टी के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, माइनस बी टी के रेस्पेक्ट में, तब वो हो जाएगा e to the power minus b t हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद जो बी टी जो बच जाएगा उसको फिर टाइम के रेस्पेक्ट में करेंगे, सो that कि मेरा एक कांस्टेंट बी मेरा रह जाएगा, और सो that कि मतलब सिंपली मैथ्स आपका बेसिक ही आपको डिफ्रेंशिएशन का ये सब वैल्यू पता होना चाहिए। तो नाउ अब यहाँ से देखिए, अब यहाँ का वेलोसिटी आपका निकल चुका है v naught e to the power minus b t, तो हम लोगों को निकालना है क्या क्या वैल्यू निकालना है, T equals to zero पे सबसे पहला देखते हैं, टी इक्वल्स टू जीरो पे, तो देखिए टी इक्वल्स टू जीरो पे हम क्या करेंगे, वेलोसिटी का वैल्यू इतना है, वेलोसिटी आपका कितना निकला v naught, v equals to v naught e to the power minus b t. तो टी का वैल्यू जीरो पुट कीजिए, तो v naught e to the power minus b into zero, तो v naught into e to the power zero, e to the power zero मतलब वन, मतलब v naught is your answer. पहला पार्ट का आंसर हो गया we not. दूसरे पार्ट में कह रहा है t equals to one by b, b में कह रहा है t equals to one by b पे, तो ये आप देखिए v equals to क्या है, v naught e to the power minus b into t है, t के जगह पे वन बाई बी रख दीजिए, b से b cancel हो गया तो इसका वैल्यू हो गया v naught e to the power minus one, e to the power minus one, one by e का वैल्यू कितना zero point three eight seven, zero point three six eight, तो ये हो गया zero point three six eight v naught is your answer. Clear है। सी पार्ट में कह रहा है t tends to infinity, t tends to infinity, t का वैल्यू जब बहुत लार्ज हो जाएगा तब कितना, तो t के जगह पे इन्फाइनाइट रखेंगे, v equals to v naught e to the power minus b, e to the minus b infinite into infinite, मतलब v naught e to the power minus infinite, मतलब v naught divided by e to the power infinite, तो v naught e to the power infinite, infinite time से इसको मतलब ई इंटू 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 करते हैं मतलब इनफाइनाइट ऑलमोस्ट इसका वैल्यू आ जाएगा। अब we not में इनफाइनाइट मतलब कोई बहुत बड़े क्वांटिटी से हम इसको डिवाइड करेंगे तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो आ जाएगा। सिंपल मैथ्स, क्लियर है। मूव करते हैं next question, question number twenty six की तरफ। स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर छब्बीस में कह रहा है a car accelerates from rest at a constant rate alpha for some time, after which it decelerates at a constant rate beta to come to rest. If the total time lapsed is t second, then calculate maximum velocity and the total distance traveled. In fact student ये क्वेश्चन बहुत बार बहुत से कॉम्पिटिशन में पूछा जा चुका है। दो तरीके से इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। पहला मेथड देखते हैं, मेथड वन। कोई कार जो है वो रेस्ट से चलना शुरू करता है, ये रेस्ट से चलना शुरू किया, बताइए इनिशियल स्पीड इसका जीरो है, कुछ देर तक ये चलता है सर्टेन एक्सेलरेशन अल्फा से, सर्टेन एक्सेलरेशन अल्फा से ये कुछ देर तक चला। उसके बाद क्या होता है, ये सर्टेन रिटार्डेशन से जाना शुरू होता है, मतलब इसके बाद क्या होता है कि ये ब्रेक अपना लगाना शुरू करता है, इसका स्पीड धीरे धीरे घटते जाता है, घटते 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 इसका स्पीड जो है फाइनल वेलोसिटी जो है फाइनल वी एफ फाइनल आपका जीरो हो जाता है। ठीक है, फाइनल वेलोसिटी आपका जीरो हो जाता है। और इस पीरियड में ये कितना रिटार्डेशन से चलता है, बीटा रिटार्डेशन से चलता है। क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है कि अगर टोटल टाइम इसको यहाँ से यहाँ तक में टोटल टाइम अगर टी लगा है तो हम लोगों को निकालना है कि इसका मैक्सिमम वेलोसिटी कितना रहा और बी पार्ट में टोटल डिस्टेंस और कितना डिस्टेंस टोटल ट्रैवल किया किए। ठीक है, तो ध्यान दीजिए इसका मैक्सिमम वेलोसिटी कहाँ पे होगा, यहाँ पर तो जीरो से ये चलना शुरू किया, यहाँ पे फाइनली जीरो हो गया। इस बीच में इसका स्पीड बढ़ते गया है बढ़ते गया है क्योंकि ये सर्टेन एक्सेलरेशन से चल रहा है, एक्सेलरेशन से चल रहा है मतलब स्पीड बढ़ते जा रहा है बढ़ते जा रहा है। यहाँ के बाद ये रिटार्डेशन में मतलब यहाँ के बाद इसका स्पीड घटते चला गया, मतलब जाहिर सा बात है यहीं पर इसका मैक्सिमम स्पीड रहा होगा जिसको हम वी एम लिख देते हैं, मैक्सिमम, एम फॉर मैक्स।
क्लियर है। मान लेते हैं कि अगर यहाँ से यहाँ तक इसको जाने में टी वन टाइम लगा है, टोटल टाइम आपको टी दिया हुआ है, तो यहाँ से यहाँ तक इसको जाने में कितना टाइम लगा होगा, टी माइनस टी वन लगेगा। ठीक है, क्या क्या दिया हुआ, क्या क्या हम लोगों को निकालना है, हम लोगों को निकालना है वी एम का वैल्यू निकालना है, और साथ ही साथ टोटल डिस्टेंस मान लेते हैं अगर ये एस है तो इस एस का वैल्यू हम लोगों को निकालना है। ठीक है, हमेशा इस तरह का क्वेश्चन जब भी दिया जाए तो इस एक रफ डायग्राम आपको बना लेना चाहिए ताकि गलती ना हो। साथ ही साथ आपको क्या क्या दिया हुआ है, आपको दिया हुआ है कौन कौन सा टर्म, अल्फा दिया है, बीटा दिया है और टी दिया है, यही तीन चीज़ दिया हुआ है। मतलब जो भी आंसर निकलेगा वो इसके फॉर्म में होना चाहिए। क्लियर बात है। चलिए एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले हम लोग निकालना है वी एम निकालना है, मैक्सिमम वेलोसिटी निकालना है। तो भाई मैक्सिमम वेलोसिटी के लिए क्या करेंगे, मैक्सिमम वेलोसिटी मान लेते हैं ये पोजीशन ए है, ये पोजीशन बी है, ये पोजीशन सी है। क्लियर है स्टूडेंट। चलिए अब हम लोग एक एक करके क्या करते हैं स्टूडेंट, चलिए इक्वेशन अप्लाई करना शुरू करते हैं। देखिए ए से बी के बीच में हम अप्लाई करते हैं, from A to B, A to B हमको वी एम निकालना है। तो ए से बी के लिए एक्सेलरेशन पता है, इनिशियल स्पीड जीरो ये पता है, तो v equals to क्या होता है, u plus A T. ध्यान दीजिएगा, तो यहाँ से यहाँ तक के लिए इसका फाइनल वेलोसिटी क्या हो गया, v के जगह पे वी एम हो गया, इनिशियल स्पीड u कितना है, जीरो है, कितना a के जगह एक्सेलरेशन कितना है, अल्फा एक्सेलरेशन से चला है, कितना देर चला है भाई, तो टी वन चला है। इसका मतलब वी एम मैक्सिमम वेलोसिटी कितना हो गया, अल्फा टी वन। चलिए अब हम लोगों को टी वन का वैल्यू निकालना होगा, तब भी उसका वैल्यू यहाँ पे रख देंगे तो वी एम का मैक्सिमम वेलोसिटी निकल जाएगा। चलिए अब टी वन के लिए क्या करेंगे, जाहिर सा बात है दूसरा एक ही हमारे पास उपाय बच रहा है कि बी से सी के बीच में हम कोई इक्वेशन को अप्लाई करेंगे, from B to C, B to C. अब बी से सी के बीच में हम इक्वेशन को अप्लाई कर रहे हैं। अगेन इस बीच में भी देखिए v equals to U plus A T, ये इस इक्वेशन से यहाँ से यहाँ के लिए फाइनल वेलोसिटी v क्या है, जीरो है, वी एफ ये जीरो है। यहाँ से यहाँ तक के लिए इनिशियल वेलोसिटी क्या है, u, ये वी एम है, ध्यान दीजिए u के जगह पे हो गया वी एम। क्लियर बात है। प्लस एक्सेलरेशन क्या है, एक्सेलरेशन बीटा है, लेकिन हम माइनस बीटा लेंगे क्योंकि ये रिटार्डेशन में जा रहा है, माइनस बीटा लेंगे, एक्सेलरेशन की जगह पे माइनस ले लेंगे। अब बहुत से स्टूडेंट क्या करते हैं कि डायरेक्टली चूंकि सर ये रिटार्डेशन में जा रहा है तो डायरेक्ट लिख देते हैं v equals to u minus A T, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। तो आप जब वैसा करते हैं तो आप डायरेक्टली वहाँ पर बीटा ले लेते हैं, फिर माइनस बीटा नहीं लेते हैं। अब पता चला कि v equals to u minus A T, ये फॉर्मूला में भी लिख रहे हैं you minus A T, और ए के जगह पे माइनस बीटा भी ले रहे हैं, तो फिर गलत हो जाएगा, ध्यान रखना है। ठीक है, प्लस ले रहे हैं तो एक्सेलरेशन आप माइनस ले लीजिए। बेहतर है कि आप किसी एक पर्टिकुलर पैटर्न को फॉलो कीजिए। सब जगह देखिए you plus A T लीजिए, देखिए रिटार्डेशन में जा रहा है तो एक्सेलरेशन का वैल्यू माइनस में लिख दीजिए। यहाँ पे एक्सेलरेशन में जाना था तो एक्सेलरेशन का वैल्यू हम प्लस अल्फा ही रहने दिए। क्लियर है। ये टाइम इसको कितना लगा, यहाँ से यहाँ तक में टी माइनस टी वन, ये हो गया T minus T one. Clear है। यहाँ से देखिए ये आपका हो गया zero equals to V M, V M minus beta T minus T one, ठीक है। यहाँ से zero equals to V M के जगह हम क्या रख देते हैं, alpha T one, alpha T one, ये हो गया माइनस बीटा टी और ये हो गया प्लस बीटा टी वन। चलिए इसको इधर ले आते हैं तो ये टी वन हम कॉमन लेंगे तो इधर बचेगा alpha plus beta, alpha plus beta और माइनस बीटा आपका ये इधर चला गया तो ये बीटा टी हो गया। मतलब टी वन का वैल्यू निकल गया student beta T divided by alpha plus beta. ध्यान दीजिएगा, टी वन का वैल्यू निकल गया बीटा टी this, तो अब टी वन का वैल्यू इसमें पुट कर देते हैं तो यहाँ से इसलिए वी एम का वैल्यू निकल जाएगा, वी एम का वैल्यू इसलिए हम यहीं पे पुट कर देते हैं, इसीलिए V M equals to alpha into T one का वैल्यू कितना निकला beta T, beta T divided by alpha plus beta, alpha plus beta मतलब वी एम का वैल्यू निकल गया alpha beta T divided by alpha plus beta, alpha beta और टी यही तीन तीन टर्म आपका रहना चाहिए। ये मैक्सिमम वेलोसिटी निकल गया। क्लियर है। अब डिस्प्लेसमेंट के लिए स्टूडेंट देखिए, डिस्प्लेसमेंट के लिए क्या है, या तो आप इक्वेशन को आप यूज कीजिए, एक बार इसके बीच का ये डिस्टेंस निकालिए, फिर ये डिस्टेंस निकालिए, जब ये डिस्टेंस निकालना होगा तो फिर ये वेलोसिटी ये भी आपको आपका ये जो वैल्यू निकला है वो भी यूज करना पड़ेगा। एक तो ये तरीका हो गया। दूसरा क्या है कि आप बहुत आसानी से इस तरह की सिचुएशन में आप ग्राफिकली सॉल्व कर सकते हैं, बहुत आसानी से। देखिए कैसे, दोनों तरीके से अभी सॉल्व करेंगे। अब ग्राफिकली सॉल्व करना है तो क्या आपके दिमाग में आना चाहिए, आपको क्या क्या पता होना चाहिए। सबसे पहला बात जो आपको पता होना चाहिए कि डिस्प्लेसमेंट निकालना है कि भाई टोटली कितना डिस्प्लेसमेंट ये कवर किया, ठीक है। तो पता होना चाहिए कि velocity time graph, velocity time graph जो होता है तो टाइम एक्सिस पर उसका जो एरिया होता है वो हम लोगों को डिस्प्लेसमेंट देता है। तो ये जैसे आपको पता है तो आपका डायरेक्ट ध्यान जाएगा वेलोसिटी टाइम ग्राफ पे, तो आप फिर कोशिश करेंगे कि वेलोसिटी टाइम ग्राफ को हम ड्रॉ कर लें, जो कि बहुत आसानी से यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं। कैसे, देखिए ये हम वेलोसिटी टाइम ग्राफ हम ड्रॉ कर रहे हैं, ठीक है। इसका इनिशियल में वेलोसिटी कितना है, जीरो, ये जीरो को शो कर रहा है, टाइम भी जीरो है, वेलोसिटी भी जीरो है, इसका मतलब यहाँ से मोशन शुरू हुआ, ठीक है। अब ये कांस्टेंट एक्सेलरेशन से मूव करना शुरू किया, velocity time graph, constant acceleration मतलब कि एक स्ट्रेट लाइन, ठीक है, क्योंकि इसका जो स्लोप होता है यही एक्सेलरेशन देता है, तो कांस्टेंट स्लोप रहेगा, कांस्टेंट एक्सेलरेशन, तो एक स्ट्रेट लाइन। इसका वेलोसिटी बढ़ते गया बढ़ते बढ़ते गया, उसके बाद क्या हुआ, यहाँ तक पहुँच गया। ये ए पोजीशन को हम शो कर रहे हैं, ये बी पोजीशन में यहाँ पे पहुँच गया, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, ये रिटार्डेशन में जाना शुरू करता है, मतलब स्पीड जो है, स्पीड घटना, अभी स्पीड बढ़ रहा था, स्पीड बढ़ रहा था, स्पीड बढ़ रहा है, इधर बढ़ रहा है, स्पीड स्पीड बढ़ते गया बढ़ते गया, उसके बाद स्पीड घटेगा, उस पर स्पीड घटेगा मतलब लाइक, और घटते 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 फिर जीरो हो गया, फिर स्पीड आपका जीरो, इस एक्सिस पे वेलोसिटी आपका जीरो है।
क्लियर बात है, ये आपका सी पोजीशन हो गया। कहने का मतलब है कि यहाँ पर जो वेलोसिटी का वैल्यू होगा यही मैक्सिमम होगा, मतलब वी एम होगा, और इस वी एम का वैल्यू हम लोग निकाल चुके हैं अल्फा बीटा टी this, ठीक है। तो देखिए ये लेंथ हम लोगों को पता है, ये लेंथ पता है हम लोगों को alpha beta t by alpha plus beta, ये लेंथ पता है। ये हम लोगों को पता है कि भाई वेलोसिटी टाइम ग्राफ में ये ग्राफ जो है, तो ये जो एरिया होता है, ये एरिया टाइम एक्सिस पर जो एरिया बनाता है, यही एरिया हम लोगों को डिस्प्लेसमेंट देता है। तो यहाँ से देखिए बहुत आसानी से हम लोग डिस्प्लेसमेंट लिख सकते हैं। सो डिस्प्लेसमेंट, टोटल डिस्प्लेसमेंट अगर हम लोग बात करें, टोटल डिस्प्लेसमेंट टोटल डिस्प्लेसमेंट के लिए क्या हो जाएगा, इसको डायरेक्ट लिखिए area of triangle A B C. देखिए ये मेथड बहुत बार बहुत जगह हेल्पफुल होता है, ठीक है। एरिया, ये जो ए बी सी जो ट्रायंगल है इसका एरिया निकाल दीजिए। तो किसी भी ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, half into base into height होता है, पहले से जान रहे हैं आप लोग। चलिए, तो हाफ इंटू बेस कितना है, ये पूरा जो फेनोमेना हुआ, इस पूरे फेनोमेना यहाँ से यहाँ तक में कितना टाइम लगा है, तो टी टाइम लगा है, ये क्वेश्चन में हम लोगों को दिया हुआ है। तो बेस है टी इंटू हाइट कितना है, ये यही ट्रायंगल का हाइट है, मैक्सिमम जो वेलोसिटी है alpha beta t by alpha plus beta, alpha beta t by alpha plus beta. तो ये कितना हो जाएगा, इसको आप चलिए ये सिंपल हो जाएगा alpha beta t square by two into alpha plus beta, ये इसका आंसर हो गया। Clear student? तो स्टूडेंट यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अब इसको दूसरे तरीके से हम लोग सॉल्व कर चुके हैं। ऑब्वियसली आपको टोटल डिस्प्लेसमेंट निकालना है, तो मान लेते हैं कि भाई ये डिस्प्लेसमेंट एस वन रहा और जब ये रिटार्डेशन में जा रहा था तो डिस्प्लेसमेंट एस टू था। एस वन के लिए क्या करेंगे, U T plus half A T square, U तो जीरो है तो वो टर्म जीरो हो गया, यू टी वाला हाफ ए टी स्क्वायर, तो half into alpha T one square, half into alpha T one square. T one का वैल्यू हम लोग निकाल लिए, इसका वैल्यू पुट कर दिए, एस वन का वैल्यू निकल गया। एस टू का वैल्यू निकालने के लिए अब ये एस टू निकालना है तो एस टू के लिए again U T plus half A T square, तो इसके लिए ध्यान दीजिए यू क्या हो जाएगा, ये वी एम हो जाएगा, वी एम हो जाएगा, जो कि वी एम का वैल्यू क्या है, अल्फा टी वन है, अल्फा टी वन है, तो यू टी, तो यू के जगह अल्फा अल्फा टी वन हो गया, और टी कितना है, यहाँ से यहाँ तक के बीच में टाइम कितना लगा है, टी माइनस टी वन, तो U T minus half retardation में जा रहा है, जैसे भी समझिए हाफ इंटू माइनस बीटा कर दे या पहले माइनस ले लिए तो half into beta, beta retardation में इंटू कितना टाइम तक चला है, टी माइनस टी वन, तो टी माइनस टी वन का स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ से इसको सॉल्व किए, टी वन का वैल्यू हम लोगों को पहले से पता है, टी वन का वैल्यू यहाँ पे पुट के एस वन और एस टू का वैल्यू निकल के दोनों को ऐड किए, यहाँ से आपका आंसर लगेगा। तो आप समझ सकते हैं कि भाई अगर आप इसको इस तरीके से सॉल्व करते हैं तो पहला तो ये कितना लेंदी हो जाता है, इसको तो शॉर्ट में हम यहाँ पे बना दिए हैं, ठीक है, और बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग हो जाता। लेकिन अगर अगर आप इसको ग्राफ की सहायता से सॉल्व करते हैं तो बहुत आसानी से इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखते हैं student next question, question number twenty seven को। स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर सत्ताईस कह रहा है six particles are situated at the corners of a regular hexagon of side A and each particle move with a constant speed v in a direction towards the particle at the next corner. मतलब एक रेगुलर हेक्सागन है, एक रेगुलर हेक्सागन है, ठीक है ना। सिक्स पार्टिकल इसके कॉर्नर पर इस तरह से सिचुएटेड है, इसके कॉर्नर पर इस तरह से सिचुएटेड है, ठीक है ना। इसका साइड लेंथ ए दिया हुआ, मतलब हर साइड का लेंथ क्या है आपका ए दिया हुआ है, ठीक है ना। और इस पार्टिकल जो है एक दूसरे की तरफ मूव करना शुरू करता है, कितना स्पीड we से, ये पार्टिकल इसके तरफ we speed से, ये पार्टिकल इसके तरफ we speed से, ये इसके तरफ we speed से, ये इसके तरफ we speed से, एंड लाइक this, ये इसके तरफ we speed से, ये इसके तरफ भी, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछ रहा है calculate the time the particle will take to meet each other. Student इस क्वेश्चन को इनफैक्ट हम लोग एस सी वर्मा में पहले ही सॉल्व कर चुके हैं, एस सी वर्मा के रेस्ट एंड मोशन चैप्टर में, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वन थिंग वहाँ पर आपको और भी डिटेल भी बताए, वहाँ पे ट्रिक भी बताए हैं कि इनफैक्ट रेगुलर हेक्सागन छोड़िए, अगर मान लीजिए रेगुलर हेक्सागन के जगह पे इन जनरल आपको कोई भी ट्रायंगल दे दिया जाए, इस ट्रायंगल पर तीन पार्टिकल एक दूसरे की तरफ मूव करना शुरू कर रहे हैं, या कोई स्क्वायर दे दिया जाए, या इन नंबर ऑफ पॉलीगन दे दिया जाए, इन नंबर ऑफ पॉलीगन, और सब जहाँ पे एक दूसरे की तरफ मूव कर रहा है, एक दूसरे की तरफ मूव कर रहा है, तब कितना टाइम लगेगा सबको एक दूसरे को आपस में मिलने में, इस चीज़ को कैसे हम लोग बहुत आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं, वहाँ पे डिटेल बताए हुए हैं, वहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो मिलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्लास में हम लोग रेस्ट क्वेश्चंस के सॉल्यूशन के साथ। Thank you.